इस शहर को ये हुआ क्या? कहीं राख है तो कहीं धुआं धुआं। क्यों कोई कुछ नहीं बोलता? चुपचाप धुएं को क्यों झेलता? हो गई बर्दाश्त की अब इंतहा। बुझे सिगरेट बीड़ी, दिखे जलती जहां। पब्लिक प्लेस पर सिगरेट पीना मना है। उल्लंघन करने पर होगा जुर्माना। धूम्रपान ना करें, ना करने दें। धूम्रपान पड़ेगा महंगा। खुशी कौन नहीं चाहता, लेकिन किस कीमत पर? धूम्रपान महंगा पड़ता है। धूम्रपान आपके लिए हानिकारक है और आपके चाहने वालों के लिए भी। धूम्रपान पड़ेगा महंगा।
सिगरेट पीना कैंसर का कारण और जानलेवा है। शराब पीना सेहत के लिए हानिकारक है।
Was in action ऐसा लॉगबुक में इसी वक्त एंटर करो।
Okay sir.
Time starts now.
Doctor, मैं कहाँ हूँ?
आप अठारह महीने से कोमा में थे। सडनली आपका ब्रेन डेड हो गया था। आप मर गए हैं ये सोचकर आपको मॉर्चरी में रखा हुआ था और पता नहीं कैसे आपके शरीर में फिर से हरकत हुई। It's a miracle. मेरे मेडिकल प्रोफेशन में मैं ऐसा मिरेकल पहली बार देख रहा हूँ। You are very lucky.
Doctor, मेरे माँ बाप कहाँ हैं?
खबर कर दी है, वो आते ही होंगे।
बेटा,
अरे बेटा,
बेटा,
भगवान तेरी उम्र बढ़ा दे।
हमने सोचा दोबारा आंख नहीं खोलोगे, लेकिन तुम ठीक हो गए बेटा।
हाँ।
ये सब उस ऊपर वाले की कृपा है बेटा।
हाँ।
डॉक्टर, कौन है ये लोग?
क्या कह रहे हैं सर, यही तो आपके माँ बाप हैं।
ये लोग ये लोग मेरे माँ बाप नहीं हैं।
ये क्या कह रहे हो गोडसे? तुम हमें क्यों नहीं पहचान पा रहे हो? हाँ,
मेरा नाम गोडसे नहीं है, मेरा नाम बॉस है।
बोस नहीं बेटा, तुम्हारा नाम गोडसे है। तुम्हारे दादाजी नथुराम गोडसे के फॉलोअर थे, इसीलिए तुम्हारे दादाजी ने तुम्हारा ये नाम रखा।
क्या है डॉक्टर, ये सिर्फ हमें ही नहीं अपना नाम भी भूल गया।
क्या हुआ डॉक्टर? प्लीज कुछ तो जवाब दीजिए।
घबराने की बात नहीं है। अक्सर जब कोई इतनी लंबी नींद के बाद उठता है तो उसे किसी को भी पहचानना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, कंफ्यूज हो जाता है। और ये तो पिछले अठारह महीनों से कोमा में थे। थोड़े मेडिकेशन के बाद ये बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। There is nothing to worry. Sister, he is going under some stress, give him some pain killers.
Doctor, Okay doctor.
मैंने तो इस कंपनी में कभी काम नहीं किया और मेरा अकाउंट एच डी एफ सी की जगह आई सी आई सी आई में कैसे हो गया? आ, मेरा A T M pin number six one five zero.
नमस्ते सर। गोडसे साहब, कैसे हैं आप?
शाम को मिलेंगे, ठीक है? Hey, I'll call you later. अरे गोडसे साहब, आप डिस्चार्ज हो गए? अभी कैसे हैं आप?
Do you know me?
आपको नहीं पहचानूंगी क्या sir? You are the C E O of our company.
मुझे चेयरमैन साहब से मिलना है।
आइए sir. Good morning sir. Morning sir.
किसी भी हालत में यह कॉन्ट्रैक्ट हमें ही मिलना चाहिए।
Sorry for the disturbance sir.
हाँ, Godse, परसों तुम्हें हॉस्पिटल में देखा था। भगवान की कृपा से तुम मेरे पास वापस आ गए। आज मेरे लिए बहुत ही अच्छा दिन है। जाकर अपनी कुर्सी संभाल लो।
क्या हुआ गोडसे?
भोसले जी, मेरा एक्सीडेंट कैसे हुआ?
बीती बातों को अब क्या याद करना।
बताइए, मेरा एक्सीडेंट कैसे हुआ?
अब वह क्या है कि यह सब कुछ हमारे कंपनी के अराइवल बैनर्जी ने किया था। तुमने अपनी कंपनी के तीन सौ करोड़ टर्नओवर को तीन हज़ार करोड़ तक पहुंचाकर उसकी कंपनी को गिराया तो उसकी आंखें जलने लगी, इसलिए उसने तुम पर अटैक करवाया। मैंने उस पर केस करके उसे कोर्ट में जब खींचा तो वह डर से फौरन भाग गया। एक मिनट बेटा। अब, अब, हेलो।
भोसले जी, गोडसे हॉस्पिटल में नहीं मिल रहा है, मुझे बहुत डर लग रहा है।
अरे डर किस लिए? गोडसे अपनी कंपनी में वापस आ गया है। हम्म, ये क्या, किसी को बताए बगैर हॉस्पिटल से तुम डायरेक्ट यहां आ गए? तुम्हें अपनी कंपनी से बहुत ज्यादा प्यार है। <laughs> यह सब उस भगवान की कृपा है। अच्छा सुनो, मुझे कुछ जरूरी डॉक्यूमेंट्स चेक करने हैं, मैं बस अभी जाकर आया। हेलो,
Sir, Godse ji से मिलने उनके पेरेंट्स आए हैं।
वो अपने केबिन में ही बैठा हुआ है, उन्हें वहीं भेज दो।
आपने उन्हें उनके कैबिन में रुकने के लिए कहा था, पर वो चले गए हैं।
क्या कहा, चला गया?
अरे अरे रुकना।
अरे ये तो यहाँ बैठी हुई है, आजा थोड़ी सी मस्ती कर ले। आजा बे।
ए, छमिया को इधर भेज। ए, कहा ना यहाँ भेज।
नहीं भेजा तो?
क्यों रे, ये छमिया तेरी बहन है?
ए, अच्छा या बुरा, लड़की का कोई ना कोई नाम होता है। शराफत हो तो सीता या गीता कहकर पुकार सकते हो, और इज्जत देनी हो तो बहन, बेटी या माँ कहकर पुकार सकते हो। इस तरह कोई पुकारता है बेवकूफ? औरत की इज्जत करना सीखो।
क्या रे, तू कोई भगवान कृष्ण का बहुत बड़ा भक्त है जो हमें भगवत गीता का पाठ पढ़ा रहा है?
भगवत गीता हमेशा युद्ध से पहले सुनाई जाती है। अगर तू दस्तूर बदलने की कोशिश करेगा तो तुझे मरने के बाद सुननी पड़ेगी। बोल, तुझे अभी सुनाऊं या शमशान पहुंचाने के बाद?
नहीं नहीं, उसे मत बताना हम यहाँ पर हैं। नहीं। ए, ए, नो पार्किंग में गाड़ी पार्क करके सो रहा है, चल बाहर निकल। नाम बता।
Name, my name <laughs> Mahabali.
हाँ, महाबली, चालान बनाने के बाद तू पकड़ेगा पतली गली।
ब्रदर ऑफ बाहुबली। देखो प्यारे लाल, इसे हैदराबाद बोलते हैं।
हाँ, हाँ,
यहाँ बसों को ब्रेक्स नहीं रहता है, रोड पर स्पीड ब्रेकर्स नहीं रहता है, वैसे टैक्सियों को नो पार्किंग नहीं रहता।
हाँ, हाँ,
<laughs> नए हो?
हाँ, हाँ,
<laughs> जाओ मेरे बारे में जानकारी लो।
आखिर कौन हो तुम?
आ, इसी एक क्वेश्चन ने बच्चन को अमिताभ बच्चन बना दिया, बस कंडक्टर को सुपरस्टार रजनीकांत बना दिया।
हाँ, ऐसा क्या?
अब मुझे क्या बना देगी मुझे नहीं पता।
अरे बाप रे, ये वायलेंट है तो मैं साइलेंट हो जाता हूँ। चलो गाड़ी निकालो।
हेलो,
हाँ?
चलोगे क्या?
श्योर सर, वैसे जाना कहाँ है?
बैठो फिर बताता हूँ।
मीटर पर एक्स्ट्रा लगेगा।
जितना कहोगे दे दूंगा।
स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का मैनेजर लग रहा है, मेरी तकदीर बनाने वाला टाटा बिरला लग रहा है। बैठिए सर।
ठीक है,
<laughs>
रुको,
क्या हुआ सर?
मूड हो रहा है,
हाँ? सर वो मारेगी।
सिगरेट पीने का मूड हो रहा है।
सिगरेट? मुझे लगा फिगर को देखकर मूड बना। हाँ? कहाँ से आया?
ए, गाड़ी रोको, गाड़ी रोको।
अब क्या हो गया सर?
मेरा ध्यान ही नहीं रहा, सॉरी। हम लोग आगे निकल गए, मेरा घर पीछे रह गया। वो देखो, वो रहा।
लगता है किसी पागल से पाला पड़ा है। क्या पैसे दिए बगैर ही जाएंगे सर? सर सर मेरा पैसा सर।
क्या है? मैं भूल गया था, सॉरी।
<laughs> पर मुझे याद है। हाँ thank you.
Change,
sorry भूल गया था।
लेकिन मुझे अच्छे से याद है।
<laughs> सर हजार का चेंज होता तो मैं टैक्सी क्यों चलाता सर? डॉन बन के माफिया गैंग नहीं चलाता था सर।
ठीक है, रख लो।
फोकट के पैसे नहीं लेता, कुछ काम तो जरूर करूंगा। लाइए ये बैग मुझे दीजिए।
माँ, माँ,
वो देखिए माँ जी भी आ गई, हाथों में आरती भी ले आई। घुमाइए।
अरे कौन हो तुम लोग? इस तरह तुम लोग घर में कैसे घुस गए?
आ, आप कौन है और यहाँ क्या कर रही हैं?
मैं कौन हूँ? ये मेरा घर है। सुनिए जी, जरा बाहर तो आइए।
क्या हुआ?
देखिए ये कौन है?
क्या चल रहा है? कौन हो तुम लोग?
मुझे भी आपसे यही पूछना है, आप लोग कौन है? मेरे घर में मेरे माँ बाप की जगह आप लोग क्या कर रहे हैं?
तुम्हारे माँ बाप हम लोग नहीं हैं, लेकिन ये घर हमारा है।
हम्म, हाँ,
रॉन्ग एड्रेस पर आए हो, चेक कर लो।
मैं इसी घर में पैदा हुआ हूं,
हाँ?
कौन से साल में पैदा हुए थे?
उन्नीस सौ अस्सी में पैदा हुआ हूं।
जरा बाहर आओ मेरे साथ। देखा तुमने, अब क्या बोलते हो?
आ, आ, सर आप कह रहे हैं कि आप पैदा हुए उन्नीस सौ अस्सी में, ये घर बना है दो हज़ार दस में सर। <laughs> सर ये घर आपका नहीं है। Oh shit, mind blowing. Property no matching, persons no matching. क्या है सर ये कंफ्यूजन?
यही तो मुझे भी समझ में नहीं आ रहा है।
मुझे समझ में आ गया, महंगे घर पर कब्जा करने वाले गैंग हो तुम लोग।
क्या समझ में आ गया सर?
इससे क्यों बात कर रहे हैं? इसी वक्त पुलिस को बुलाइए।
नो पुलिस, वो लोग आने तक हम लोग यहाँ नहीं रहेंगे सर। चलिए आपसे विनती करता हूँ।
जल्दी पुलिस को फोन कीजिए।
किसी और के घर को अपना घर क्यों बोल रहे हैं सर? उसे देख के कितना गुस्सा कर रही है। पुलिस को बुलवाकर हम दोनों को अंदर करवा देगी। चलिए सर यहाँ से।
<laughs> इतना शांत क्यों हो सर?
क्योंकि मैं कुछ बोलता हूं तो लोग मानते ही नहीं।
आप बोलिए सर, मैं मानूंगा।
वो जो घर था वो मेरा है।
सर मेरी जिंदगी आपके मिलने से पहले बिंदास चल रही थी, आपके आने के बाद डर डर के जीना पड़ रहा है सर। अब तो आप अपने घर की बात छोड़ दीजिए सर। अब हम जब हमसफर बन गए तो थोड़ी जान पहचान हो जाए तो अच्छी बात है। By the way, my name is Mahabali, brother of Baahubali. Your good name please?
मेरा नाम क्या है? लोग मुझे गोडसे के नाम से बुलाते हैं।
ओह,
और मुझे लगता है कि मेरा नाम बोस है।
मैं आपको क्या बुलाऊं सर?
गोडसे का मतलब शूटर, बोस मतलब फाइटर।
ओह ओह, <laughs> मुझे शूटर बहुत पसंद है, मैं गोडसे पे फिक्स हो जाता हूँ।
Choice is yours.
वैसे आपका गांव कौन सा है सर?
माइंड मुंबई बोल रहा है, लेकिन दिल बोलता है मेरा शहर हैदराबाद है।
हर बात पे ये पागल ऑप्शन देता है, इससे जल्दी छुटकारा पाना होगा।
Stop stop.
आ, क्या हुआ सर, फिर से आपके माँ बाप दिखाई दिए क्या?
अरे नहीं, मेरी लवर दिखाई दी।
लवर?
तुम कैसी हो महालक्ष्मी?
हम्म, सुनो, अर्जेंटली शेरे पंजाब जाना है, चलोगे?
आप साथ चलेंगे तो पंजाब तक जाने को तैयार हूँ।
नाटक मत करो, चलो जल्दी।
तुम इस तरह मुझे नजरअंदाज करके क्यों चली गई?
अरे कौन हो तुम?
हाँ?
जोक बहुत हो गया महालक्ष्मी।
सीरियसली बता रही हूँ, मेरा नाम महालक्ष्मी नहीं है और तुम कौन हो मुझे नहीं पता।
मैं कौन हूं तुम्हें नहीं पता?
मेरी तुमसे फर्स्ट टाइम मुलाकात हो रही है।
हम दोनों लवर्स हैं, तुम कैसी बात कर रही हो?
Shut up!
Shut up कह लो या स्टूपिड कह लो, सच यही है।
कैसे समझाऊं, मैं तुम्हें नहीं पहचानती।
हमारी कहानी मैं तुम्हें याद दिलाता हूं महालक्ष्मी। गोली मामा, ओ गोली मामा, पंक्चर बनाने में कितना टाइम लगेगा?
क्या नाम पुकारा तूने?
और क्या, तुम्हारा जो नाम है उसी नाम से पुकारा।
पंक्चर छोड़ो, तुम्हारी कार ही बेकार है, वो यहाँ रिपेयर नहीं हो सकती, जाओ।
हम्म, सॉरी राहुल,
तुम मेरा नाम हमेशा गलत क्यों बोलते हो?
सुबह खाया हुआ याद नहीं रहता तो तुम्हारा नाम कहां से याद रहेगा मामू?
Rahul, still bachelor, searching for lover.
आइए दीदी आइए।
लाल साड़ी में ये एकदम पटाखा लग रही है ना मामा?
ये है भी जबरदस्त पटाखा, जहां जाती है बम फोड़ देती है।
वो झुका क्यों नहीं? एक सेकंड में वो पोजीशन में आना चाहिए।
घुटनों का ऑपरेशन हुआ है दीदी, इसलिए झुकना बहुत मुश्किल हो रहा है। इस बार एडजस्ट कर लीजिए ना।
हम्म हम्म,
इस लड़की को यहाँ के सभी लोग झुक झुक कर सलाम कर रहे हैं। ये मैडम यहाँ की कॉर्पोरेटर है क्या?
नहीं, जनरेटर है।
मतलब पावर देती है क्या?
नहीं, लोन देती है।
दीदी, आपने इस दुकान के लिए लोन दी, हमारी फैमिली को लाइफ दी, आप लेडी लेजेंड हो दीदी। अब इस रिबन को काट कर मेरी लाइफ सेट कर दो दीदी। ये लो दीदी।
वो दान धर्म कर रही है ये सोच रहे हो क्या? जनता को लोन देती है, शातिर तरीके से डॉक्यूमेंट्स में फंसाती है और इसी बहाने लोगों से ज्यादा सूद वसूलती है। अगर लोन नहीं चुकाया तो बोन तोड़ देती है। जिन्होंने लोन लिया है उन पर यह बहुत जुल्म ढाती है। इसके लालच का कोई हद ही नहीं है।
इस लड़की के बारे में इतनी परफेक्ट इंफॉर्मेशन तुम्हें कहां से मिली मामा?
ठंडी के दिनों में मेरे अंदर के हार्मोन्स हारमोनियम बजाने लगे थे। मुझे मूड आया, उससे बचने के लिए मैं गांव गली घूमने लगा। लोनली नहीं रह सका, इसीलिए लोन वाली लक्ष्मी से मिला। लोन लेकर लवर को ढूंढना शुरू कर दिया और उसके बाद
क्या रे, पेमेंट नहीं दिया और इधर आके फ्लर्ट कर रहा है?
क्या कहा?
तोड़ दो इस टू बाई टू को, मारो इसे।
एक मिनट, लवर नहीं मिली इसीलिए पैसा वापस नहीं किया, इसी बात पर धो डाला मुझे। सबको यही बोल दिया कि बाथरूम में फिसल गया इसीलिए ब्यूटी स्पॉट डैमेज हुआ। मेरे नाक पर मारकर मुझे कहीं का नहीं छोड़ा उसने।
सर आपकी गाड़ी की चाबी।
भांजे भांजे, मेरे जख्मों का बदला तू ही लेना उससे।
हम्म आ, क्यों खामखा लड़की के साथ पंगा लेना, छोड़ो ना मामा। आ,
भांजे, वो राक्षसी है, कम मत सोचना उसे। इंडस्ट्री के सारे विलेंस की पैकेज डील है वो।
अब तुम इतना बोल रहे हो तो ठीक है मामा, इसके लिए कोई प्लान वैन है?
तू मान गया, प्लान अपने आप बन जाएगा, ज्यादा कुछ करना नहीं है।
हम्म
एक एस एम एस कर दो उसे कि तुझे लोन चाहिए, एकदम चिपक जाएगी तुझसे।
Okay.
Thanks a lot.
हम्म
इतने लोगों की जिंदगी से खेलेगी तू? तेरे जीमेल को जंक मेल में बदलने के लिए टफ मेल भेज रहा हूँ।
ये भी उसमें मिलाकर पैक कर दो।
भांजे भांजे।
हेलो,
मेरा नाम महालक्ष्मी है जी। आम, आपको पर्सनल लोन चाहिए क्या जी?
मेरी तिजोरी में बहुत माल है, जरूरत नहीं है, सॉरी।
आप ऐसा क्या करते हैं सर?
लोगों की भलाई का काम करता हूं।
ओह, मतलब बिजनेस है आपका?
नहीं, जिम्मेदारी।
आप बातें बहुत अच्छी करते हैं।
टाइम पास करने का टाइम नहीं है, फोन रखता हूं।
Sir, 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 phone cut मत कीजिएगा, एक मिनट बात कर लीजिए ना।
आखिर क्यों?
आपके वॉइस में जो वाइब्रेशन है, बातों में जो मॉड्यूलेशन है, वो मुझे बहुत अच्छा लगा। मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि हम जरूर पहले कहीं मिल चुके हैं?
मैं पहले किसी भी लड़की से नहीं मिला हूं,
क्या बात है, सुपर्ब। तो वो फर्स्ट चांस मुझे क्यों नहीं दे देते?
मुझे इंटरेस्ट नहीं है।
इंटरेस्ट तो मैं दे दूंगी।
क्या दोगी?
नहीं नहीं, मेरा मतलब है मैं आपको इंटरेस्टिंग बातें बताऊंगी।
लेकिन मुझे इरिटेशन हो रही है।
प्लीज प्लीज अपने साथ कॉफी पीने का एक चांस दे दीजिए ना। फिर उन फीलिंग्स को अपने हार्ट के डिस्क में सेव करके मैं लाइफ लॉन्ग आपकी उन मेमोरीज के साथ जी लूंगी। Please sir.
Basically लड़कियों को तकलीफ देना मुझे पसंद नहीं है। आ, अब आप इतना रिक्वेस्ट कर रही हैं तो हम कहीं जाकर कॉफी जरूर पी सकते हैं।
Oh yes,
शाम को छह बजे कॉफी शॉप।
<laughs> तुझे बस में करने के लिए गुड़िया बन के आ रही है, देख रहा है ना तू भांजे?
देख रहा हूँ, देख रहा हूँ।
कहीं तू भी उसके जाल में फंस तो नहीं जाएगा?
मैं क्या तुम्हें कोई छिछोरा लड़का लगता हूँ मामा?
पहले तो स्ट्रिक्ट रहते हो, बाद में स्टिक हो जाते हो। फिर भी तुम जरा कंट्रोल में ही रहना, बहुत डेंजर है। मैं अभी आता हूँ।
आप ही महालक्ष्मी है ना? मेरा नाम बॉस।
मैं महालक्ष्मी हूँ, आपने कैसे पहचान लिया?
इतना सज धज कर आने वाली महालक्ष्मी ही हो सकती हैं। Just guessing.
<laughs> You are a genius. हाँ जी।
Excuse me,
Sir, cappuccino coffee.
अरे ऑर्डर देने से पहले ही ये कॉफी लेकर आ गए?
हमारे ओनर को किस समय क्या चाहिए मुझे पता है। इनकी कंट्रोल में रहने वाला रिमोट कंट्रोल मैं ही हूँ।
ओनर आप?
Your guess is correct. इस जगह के बॉस यही हैं।
So nice, nice to meet you. क्या हो गया जी?
आपके हाथ में चार सौ चालीस का करंट है क्या?
तेरी
हम्म, मेरा ये फर्स्ट टाइम है जी। आज से पहले मैं किसी लड़के को इस तरह रेस्टोरेंट में कभी नहीं मिली हूँ।
मैं आपके जैसा नहीं हूँ जी। आ, वो क्या है ना, कभी किसी लड़कियों के साथ बैठकर कॉफी नहीं पी है। बेसिकली मैं थोड़ा शर्मीला हूँ।
तो मेरी आंखों में आंखें डालकर बात कीजिए ना, शर्म कम हो जाएगी।
हाँ,
क्या हुआ, आंखों में कुछ गया क्या?
आपकी तो आंखों में भी करंट है, उन्हें देखते ही झटका लग गया।
भांजा तो रोमांटिक निकला।
हाँ,
क्या हो गया जी, आप चौंक क्यों गए?
कुछ कुछ हो रहा है, लेकिन क्या हो रहा है समझ में नहीं आ रहा है। आपको देखने से पहले ऐसा लग रहा था जैसे प्लेन में हूँ, आपको देखने के बाद ऐसा लग रहा है जैसे पैराशूट में लटक रहा हूँ,
ओहो, पैराशूट की हवा निकल गई।
और हम दोनों के बीच का फासला कम हो गया।
मुझे भी यही चाहिए था। चलो अच्छा है।
अब आपका काम चालू कीजिए ना।
उसे तो आपने मना किया ना,
मैं तो कॉफी पीने की बात कर रहा था।
लेकिन अगर लोन ले लेते तो मेरी मदद हो जाती ना। <laughs>
आप फोर्स करेंगी तो मुझे लेना ही पड़ेगा।
लेना कोई गलत बात नहीं है जी।
<laughs> अगर आपको गलत नहीं लगता तो मुझे चलेगा।
ओके, Thank you. जल्दी वापस मिलेंगे।
आपके साथ वक्त बिताने के लिए।
नहीं नहीं, कॉफी हाउस का बिल बढ़ाने के लिए।
हाँ, <laughs> Welcome तो एनी टाइम है जी।
टच में रहूंगी। हाँ,
आपकी टचिंग का मैं इंतजार करूंगा जी।
बाय जी।
दीदी दीदी, नाइंसाफी हो गई।
हम्म, चिल्लाओ मत। तुम्हारे साथ जिसने भी नाइंसाफी की है मैं उसे छोड़ूंगी नहीं। जल्दी बताओ बात क्या है। तुम्हारी शादी करवा के मैं रिसेप्शन भी रखूंगी।
अरे नाइंसाफी शादी में नहीं, पैसे की रिकवरी में हुई है।
क्या? तो जल्दी बताना बात क्या है।
वो गोरा चिट्टा जिसे तुमने दो लाख रुपए दिए, वो कॉफी शॉप का ओनर नहीं है। हम लौट गए दीदी।
आपकी मेहरबानी से मैंने बाइक सीख ली। आजकल बाइक नहीं रहेगा तो लड़कियां लाइक नहीं करती।
स्टिक के साथ आई है, लगता है हमारी जम के धुलाई करेगी।
हमारी धुलाई करेगी? हम कोई मैले कपड़े हैं जो धुलाई कर देगी?
ऐसा लगता है इस प्लान में तुम भी शामिल हो। टू बाई टू।
क, क, कौन है मामा ये लड़की?
अरे रे रे रे, तुम तो छा गए हीरो। ऑस्कर अवार्ड के लिए थोड़ा सा पीछे रह गए। बाप रे बाप रे, क्या बात है। डेविल के आगे ड्रामा मत करो। डॉक्यूमेंट्स मेरे हाथ में दो, अभी इन्हें सबक सिखाती हूँ।
ओह नो, डॉक्यूमेंट्स में सिग्नेचर नहीं दिख रहे दीदी।
क्या बात है? उस दिन तो साइन किया था ना इसने।
किया था उसने, लेकिन कुछ तो गड़बड़ है दीदी।
क्या हो गया भांजे?
गायब, it's gone. इस पेन से लिखी हुई इंक दो घंटे में गायब हो जाती है मामा।
<laughs>
चार सौ बीसी करके इस गूगली महालक्ष्मी से धोखा करोगे तुम?
तुम करो तो व्यापार, हम करें तो गद्दार।
तुम दोनों के तो कनेक्शंस ही मैं काट डालूंगी। इनको ऐसा मारो कि दोनों को अपनी अपनी नानियां याद आ जाए। मारो इन्हें।
भागो।
हटो, क्या कर रही हो? हटो हटो, छोड़ो इसे। मारने को बोला था, उससे चिपकने क्यों लगे तुम लोग?
उसकी खुशबू ने हम पर जादू कर दिया।
हाँ दीदी।
ए गुगली, तुझे क्या लगा बैट से अटैक करेगी तो मैं डर जाऊंगा?
अरे नहीं नहीं नहीं, आप पर अटैक कराने के लिए मेरी बुद्धि मारी गई है क्या?
फिर आगे का प्लान बता।
कुछ टपोरी लोग मुझे लाइन मारते हैं ना, इसलिए ये गेटअप करना पड़ता है सर, वरना मैं तो बहुत सीधी सादी हूँ।
ओह, तुम तो ब्यूटी ऑफ इंडिया हो ना, तुम्हें तो सिक्योरिटी भी चाहिए।
अगर मैं आपको सॉरी बोल दूं तो क्या आप कॉम्प्रोमाइज करेंगे सर?
हम्म, इस रिक्वेस्ट में ऑनेस्टी नहीं दिखाई दे रही है।
तो ऑनेस्टी के लिए क्या करना होगा सर?
परसों जैसे कॉफी हाउस में एक्टिंग की थी ना, वैसे करके दिखाओ।
अरे ये क्या कह रहे हैं आप, छोड़िए ना।
हाँ वो क्या है ना, वो जरा तुम्हारा हाथ इधर दो। तुम्हारा हाथ हाथ नहीं, इलेक्ट्रिक का खंभा है।
इसी हाथ से कभी कभी पब्लिक की हेल्प भी कर देती हूँ सर, सच कह रही हूँ।
हेल्प के नाम पे कुछ और तो नहीं कर रही हो तुम?
मैं कुछ भी करूँ आपको क्या?
जिसको जरूरत होती है उसकी आवाज ऊंची नहीं होती, वरना जरूरत पूरी नहीं होती।
सॉरी सर, मेरे पैसे वापस कर दीजिए ना।
जिसके हाथ में सत्ता होती है उसकी एक बॉडी लैंग्वेज होती है, ताड़ के झाड़ की तरह सीधा खड़ा रहता है। सत्ता खोने वाले की बॉडी लैंग्वेज अलग होती है, उसकी रीढ़ की हड्डी टूटी हुई रहती है। अब बताओ तुम्हारी बॉडी लैंग्वेज क्या है?
हम्म, रीढ़ की हड्डी टूट गई है सर।
हम्म, तुम्हारा एंगल देखने में तो अच्छा लग रहा है, लेकिन पैसा देने का मूड नहीं हो रहा है।
सर, मूड बनाने के लिए और क्या करना होगा?
पब में आना पड़ेगा, मैं दो चार ड्रिंक पीऊंगा और तुम कुछ ठुमके लगा देना।
पैसे वसूल करने के मेरे पास और भी कई रास्ते हैं।
दीदी दीदी दीदी, अगर पैसा वसूल करना है तो इसकी बात माननी होगी। पब में जाओ ना दीदी।
तुम्हें क्या, दीदी जाओ दीदी जाओ, पब में जो खर्चा होगा उससे मेरा ही तो लॉस होगा।
अपना पैसा वापस पाना है तो हमें झुकना पड़ेगा दीदी।
हाँ दीदी।
जरूरी है क्या?
हाँ जरूरी।
Stop it!
फ्लैशबैक की स्टोरी अच्छी प्रिपेयर की है तुमने। लड़कियों को लाइन मारने की ये कोई नई टेक्निक है क्या?
महालक्ष्मी,
मेरा नाम महालक्ष्मी नहीं है, मंजुला है। और मेरी कोई फाइनेंस कंपनी नहीं है, मैं सॉफ्टवेयर इंजीनियर हूँ। See my I card. Auto,
Mahalakshmi,
Sir sir मेरा पैसा मुझे दे दीजिए, मैं जाता हूँ
Shere Punjab चलना।
अरे वो मेरी महालक्ष्मी है यार।
सर। सर उसको छोड़िए, मेरी लक्ष्मी मुझे दे दीजिए सर।
महालक्ष्मी, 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 महालक्ष्मी।
अरे सर कहाँ जा रहे हैं सर, रुकिए। <laughs> मेरे जैसे क्लेवर को लवर नहीं मिल रही तो इस पागल को लवर है कौन यकीन करेगा। दो पैग अंदर जाएगा तो असली सच्चाई बाहर आएगी। बॉल मारेंगे तो क्या होगा सर, पैग मारेंगे तो किक आएगा।
इस वक्त कुछ भी पीने का मेरा मूड नहीं है।
मूड आने के लिए पीना ही पड़ेगा,
महालक्ष्मी को यकीन दिलाने के लिए क्या करना होगा?
पीना पड़ेगा, नीट मारना पड़ेगा। अंदर जले हुए ज्वालामुखी को बुझाने की शक्ति इसी से आएगी। आपका छोटा भाई समझ के कह रहा हूँ, थोड़ा सा पी लीजिए सर, प्लीज प्लीज।
ठीक है ठीक है, जब तुम इतना रिक्वेस्ट कर ही रहे हो तो मैं टेस्ट कर लेता हूं।
हाँ हाँ अब अच्छा लगेगा। आइए बैठिए, शुरू करते हैं। हाँ। <laughs> डाला या नहीं डाला? बहुत तेज मालूम पड़ता है। अब <laughs> आ, ओह ओह। <laughs> भाई साहब टेस्ट कर लिया?
हम्म हम्म
टेस्ट करने के लिए पूरा एक बॉटल उड़ा दिया, पीने बैठेगा तो पूरा फैक्ट्री पी जाएगा। वैसे असलियत में हुआ क्या आप मुझे जरा बताएंगे?
मैं तुम्हें बेवजह डिस्टर्ब नहीं करना चाहता।
आपके लिए ये छोटू मरने के लिए भी तैयार है भाई साहब। कम ऑन बताइए, कम ऑन।
फुलटू पीने वाले हमेशा सच ही बोलते हैं।
मुझे भी वही सुनना है भाई।
मुंबई से हैदराबाद ट्रेन में आया, सही है ना?
यस,
ट्रेन से उतरकर सीधे तुम्हारी टैक्सी में बैठा।
Double yes.
उसके बाद हम दोनों अच्छे दोस्त बने और साथ में घूम रहे हैं, करेक्ट है ना?
हाँ हाँ, ट्रिपल यस।
तो फिर तुम्हें क्या लगता है तुम मुझे भूल सकते हो?
आप कोई छोटे कैरेक्टर हो जो भूल जाऊं, जिंदगी भर याद रहोगे।
तो फिर महालक्ष्मी मुझे कैसे भूल सकती है?
आ, म, मतलब काजू खाइए ताकत आएगी। अब, आ, आ, आ,
बौखलाहट मुझे पसंद नहीं, सीधे सीधे बताओ महालक्ष्मी मुझे कैसे भूल सकती है?
आ, मुझे क्या पता भाई, मुझे छोड़ दीजिए।
बीच रास्ते पर मुझे छोड़कर चली जाएगी तो इस दिल को कैसे संभालूंगा? क्या हो रहा है कुछ समझ में नहीं आ रहा, क्या करना चाहिए कुछ पता नहीं।
अब कहाँ जा रहे हो महाबली?
मेरा टाइम सही नहीं चल रहा है, इसलिए पूजा करने मंदिर जा रहा हूँ।
मैं गाड़ी में बैठा हूँ।
तुम्हें बुलाया भी किसने? गाड़ी में बैठिए।
भगवान की कृपा से तुम फिर से दिख गई।
Don't talk rubbish. मेरे पीछे मत पड़ो, कितनी बार बोलना पड़ेगा?
मेरे साथ खेल मत खेलो प्लीज महालक्ष्मी।
ए मिस्टर, पागल हो क्या तुम? पुलिस कंप्लेंट कर दूंगी।
तुम तुम आखिर
दर्शन अच्छे से हुआ ना? एकाशी गाड़ी स्टार्ट करो।
चलो।
अरे छोड़ो, हेल्प, कोई बचाओ!
Control room, control room.
हे, हे, मेरी टैक्सी, मेरी टैक्सी, मेरी टैक्सी।
हट!
ये खड़ूस यहाँ क्यों है? फाइनली इसने आपको पटा ही लिया ना। मैडम
क्या है? इसको लेकर पहले मैं बहुत टेंशन में हूँ, ऊपर से तू मुझे टॉर्चर कर रहा है।
कैसा टॉर्चर? आप दोनों मिलकर सेट हो गए हैं ना?
अरे यहाँ कोई सेटिंग वेटिंग नहीं है, ये मुझे किडनैप करके ले जा रहा है।
किडनैप? अरे संभाल के मेरे भाई।
ओके।
एक बात कहूँ मैं आपसे, इतना तामझाम क्यों कर रहे हो? उनके रिक्वेस्ट को हाँ बोल दीजिए, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी।
तेरी तो
मैडम
छोड़ो, कहाँ ले जा रहे हो मुझे?
ए, कहाँ जा रहे हो, कहाँ जा रहे हो?
ए गोपी, क्या लफड़ा है? कौन है ये?
जबरदस्ती अंदर घुसा है मालिक।
आप कौन हो जी?
हाँ। माँ, ये पिताजी मुझे पहचान क्यों नहीं रहे?
वैसे मैंने भी तुम्हें नहीं पहचाना।
तो क्या आप इसके पेरेंट्स नहीं हैं?
अरे क्या मजाक है, हम इसके पेरेंट्स नहीं हैं। वैसे तुम कौन हो बेटी?
मैं इसकी लवर हूँ ये बोल के मेरे पीछे पड़ा हुआ है और अपने पेरेंट्स से मिलवाकर ये बात साबित करेगा ऐसा कहकर मुझे यहाँ ले आया।
क्या हुआ दीदी? ये है कौन और यहाँ क्या कर रहे हैं?
पता नहीं समीर, ये अनजान इंसान मुझे और इनको अपने माँ बाप समझ रहा है।
क्या तुम शायद कोई गलत एड्रेस पर आ गए हो भाई।
ये कौन है?
रात की पी हुई अब तक उतरी नहीं है क्या? ए, कोई से नींबू पानी दो। वैसे ये बताओ तुम यहाँ आए किस लिए हो?
बहन नंदिनी, तुम तो मुझे पहचानती हो ना? नंदिनी, यहाँ मुझे कोई पहचानता क्यों नहीं है?
अरे देखो तो,
बहना, इन सबको बताओ ना कि सच क्या है। मैं तुम्हारा भाई हूँ, ये बताओ ना।
मामा जी, मामा जी।
हाँ?
ए, तूने इसको हाथ लगाने की हिम्मत कैसे की? निकल जा यहां से। मुझे घूर क्या रहा है, ऐसा मारूंगा कि अपना नाम तक भूल जाएगा।
तेरा चल क्या रहा है? मेरी सर्विस में अब तक मैंने ऐसा फैमिली एंटरटेनमेंट कभी नहीं देखा। मेरा डॉक्टर कहता है सुनिए आप चाय कम पीजिए, आप चाय कम कर दीजिए, लेकिन तुम्हारी स्टोरी सुनने के बाद इतनी टेंशन हो गई कि चाय पर चाय, चाय पर चाय पीता चला गया, लेकिन बात हजम नहीं हुई। तो मुझ पर बस इतनी मेहरबानी कर कि मुझे सच्चाई का पता चल जाए।
सर, इसने जो कुछ भी किया है उस सब का विटनेस है ये टैक्सी वाला।
क्या रे, सच है क्या ये?
वो क्या है सर, ये मैडम को इसने किडनैप किया ये सच है सर। इन लोगों के घर जाकर झगड़ा किया वो भी सच है सर, लेकिन ये सबका विटनेस मैं हूँ ये सच नहीं है सर।
तो फिर हुआ क्या?
क्या हुआ पता चलने से पहले सब कुछ हो गया था सर।
सी आई साहब अचानक सुबह हमारे घर आ गया और मेरी भांजी की इज्जत पर हाथ डाला, और जब मैं बीच में आया तो मुझे भी मारा। आप इमीडिएटली इन पर एक्शन लीजिए, वरना मैं सीधा कमिश्नर तक जाऊंगा।
चुप हो जाइए, कमिश्नर को कंप्लेंट करेंगे, किसी सीनियर ऑफिसर को रिपोर्ट करेंगे। ये क्या क्या डरा रहे हो मुझे? वैसे भी मेरी परेशानी चाय पीकर खत्म नहीं हुई है। कांस्टेबल संजीव कुमार इन लोगों से कंप्लेंट लेकर इस पर सेक्शन तीन सौ इकसठ किडनैप का केस लगा, दो सौ इकसठ न्यूसेंस का भी केस लगा।
सर,
अब तो खुश हुए?
इंस्पेक्टर साहब एक मिनट।
अब ये लोग कौन है?
गोडसे के माँ बाप।
ये किसी और को माँ बाप बोलता है, कोई और इसे बेटा बोलता है।
जरा फिर से बताओ तो।
गोडसे हमारा बेटा है।
ओहो, ये ट्विस्ट तो शॉकिंग है, लेकिन फिर भी बहुत इंटरेस्टिंग है। सुना तुमने, तुम्हारे माँ बाप मिल गए। You are very lucky. तो आप दोनों कहाँ से आए हैं?
हम मुंबई से आए हैं। मेरे बेटे के सर पर मार लगी थी तो हॉस्पिटल में भर्ती किया था।
डॉक्टर्स की रिपोर्ट देख लीजिए।
Thank you thank you thank you. आपके समझ में आ गया है? ये भाई साहब अपने माँ बाप से बिछड़कर कहीं पर भी जाकर जो भी रास्ते में मिले उसे अपना माँ बाप समझ रहे हैं। क्यों, यही सच है ना? तुम्हारी बीमारी की वजह से यहाँ सबका टाइम वेस्ट हो गया। नॉनसेंस। अब बातें बहुत हुई, चलो निकलो यहाँ से।
बेटा, तू कहाँ चला गया था? तुझे पता है मैं कितनी डर गई थी। तू अपनों को छोड़कर इन पराये लोगों के पीछे क्यों पड़ा हुआ है? चलो घर चलते हैं।
अब आप लोग ये बेकार की नौटंकी बंद करेंगे? मैं आपका बेटा नहीं हूं।
तेरे नहीं कहने से क्या होता, हमारा रिश्ता थोड़े ही खत्म हो जाएगा। क्या तुझे कुछ भी याद नहीं है?
ए सुन, जब तू मेरे कोख में था तो मैं बहुत खुश हुई थी, ये सोचकर कि तू मेरा सहारा बनेगा, हमें संभालेगा। लेकिन तू तो बदल गया। जिन्होंने तुझे पाल पोस कर बड़ा किया वो माँ बाप तुझे याद नहीं। तुझे हमसे शिकायत है तो हमें पहचानने से इनकार कर, लेकिन उस बेचारे का क्या दोष है जो तेरे नाम का मंगलसूत्र पहनकर तेरा इंतजार कर रही है।
Damn it. ए, सारे टेंडर गोडसे की वजह से मुर्गन कंपनी को मिल रहे हैं। मेरी कंपनी कोलैप्स हो जाएगी। ये गोडसे हनीमून से वापस नहीं लौटना चाहिए।
तुम्हारी ड्राइविंग तो बहुत अच्छी है। You are an expert.
No, romantic.
हाँ, कैसे मानूं?
एक बात बताऊं, ड्राइविंग करते वक्त जिसके दोनों हाथ स्टीयरिंग पर हो, यानी उसकी शादी नहीं हुई। हम्म,
शादीशुदा हो तो
उसका एक ही हाथ स्टीयरिंग पर रहेगा।
तब उसका दूसरा हाथ कहाँ होगा?
हम्म, यहां
और सोचो अगर दोनों हाथ यहीं रहे तो फिर क्या होगा?
एक्सीडेंट होगा और क्या।
<laughs> ये क्या कर रहे हो? हम्म, इंटरेस्टिंग। इसे कैसे बनाते हैं?
इसके लिए जरूरी सामग्री: एक किलो प्रेम, आधा किलो अनुबंध, साठ ग्राम अनुराग, थोड़ा भरोसा, एक कप केयरिंग, एक स्पून शेयरिंग। ये सब मिलाकर दिल के बर्तन में डालकर हार्ट के स्टोव पर स्मूथली हीट करोगे तो लव फूड तैयार। अच्छा है ना?
हम्म, आपके हाथों से तो जहर भी अच्छा लगेगा। <laughs>
रितु, तुम्हें पता है औरत हमेशा मर्द के बाईं ओर क्यों रहती?
हम्म, क्योंकि दिल इंसान के बाईं ओर रहता है इसलिए।
You are wrong, जेब बाईं ओर रहती है ना, इसलिए।
हम्म,
<laughs>
Hey, stop stop stop, go back go back.
क्या हुआ? किस लिए?
सुनिए जरा, आप मेरे हाथ पर गोडसे का नाम लिख देंगी प्लीज?
नो नो, नहीं करना रितु।
हम्म, लेकिन क्यों नहीं करूं?
तुम बहुत सेंसिटिव हो रितु, तेज हवा से तुम्हें तकलीफ होती है। अगर तुम्हें सुई चुभेगी तो मुझे तकलीफ होगी। तुम चाहो तो ये दर्द मैं सह लेता हूं। लीजिए।
गोडसे कौन है ये लोग?
मैं जिस जोशी कंपनी में काम करता हूं इसका राइवल ग्रुप है। तुम डरो मत।
तुझसे शादी करने के सिर्फ तीन दिन बाद ही वो बेचारी तुझसे दूर हो गई। तब से लेकर आज तक वो तेरी राह देख रही है। रितु,
गोडसे, अब कभी मुझे कभी मुझे छोड़कर मत जाना।
तुम कौन हो मैं नहीं जानता।
तुम मुझे नहीं पहचानते। अब कहो कि इस टैटू को भी नहीं पहचानते जिस पर मेरा नाम लिखा है। अब भी तुम्हें मेरी बातों का यकीन नहीं है?
नहीं है, क्योंकि मुझे जन्म देने वाले असली माँ बाप ये हैं और ये है मेरी असली माशुका।
हे ऊपर वाले, ये तू मेरे साथ क्या मजाक कर रहा है?
देखो तो, बच्चा पैदा करके रोड पर छोड़कर हम जैसों को परेशान कर रही है। सुने लड़के, तुम्हारे माँ बाप ये हैं।
बेटा, इतनी बेइज्जती होने के बाद तुम यहाँ रहना चाहते हो? चलो हमारे साथ।
सिर्फ तुम्हें छू कर बता सकता हूं कि तुम सिर्फ और सिर्फ मेरी हो।
ए, तुम मेंटल हो क्या कि याददाश्त खो गई है? जन्म देने वाले माँ बाप को छोड़कर किसी को भी अपना माँ बाप बोल रहे हो? ठीक है, तुम्हारे माँ बाप कौन है ये पता करने का अब एक ही रास्ता है, डी एन ए टेस्ट। अगर उस टेस्ट में ये साबित हो गया कि ये ही तुम्हारे माँ बाप हैं, तो मैं भी मान लूंगी कि मैं ही तुम्हारी लवर हूँ और तुमसे शादी भी करूंगी। क्या तुम तैयार हो?
ये क्या पंगा है?
अरे वाह, तुम्हारा आइडिया तो बहुत कमाल का है। अब हम ऐसा ही करेंगे। अब पहले हॉस्पिटल लेके जाओ और डी एन ए टेस्ट करवाओ। फाइनली ये पेचीदा केस सॉल्व हो गया।
एक्सक्यूज मी, आप में से भूपति मालती देवी कौन है?
हम ही हैं डॉक्टर साहब।
डी एन ए टेस्ट रिपोर्ट के मुताबिक यह लड़का आप ही का प्रूव हुआ है।
गोदसे बेटा, अब तो हम पर यकीन करेगा।
मैडम, इस सच्चाई को हजम करने के लिए उसे थोड़ा सा समय लगेगा। मेरे साथ आइए। मिस्टर गोडसे, ये आपकी ब्रेन की मेमोरी सेल्स हैं। आपके सिर में गहरी चोट लगने की वजह से आपके ब्रेन की सत्तर परसेंट मेमोरी सेल्स डैमेज हो चुकी हैं और फिलहाल सिर्फ तीस परसेंट सेल्स ही काम कर रही हैं। इसीलिए आपको कुछ करीबी लोग ही याद रहेंगे और आप कब तक रिकवर करेंगे कुछ कहा नहीं जा सकता।
डॉक्टर साहब, बेसिकली हम मुंबई के हैं, लेकिन इसे लगता है कि ये हैदराबाद का है, जबकि हम लोग।
यस, इसे हमारी मेडिकल टर्म में देजावू कहा जाता है। इसमें किसी नई जगह पर जाने पर भी लगता है कि जैसे हम पहले भी इस जगह पर आ चुके हैं। ठीक उसी तरह किसी इंसान को देखने पर भी ऐसा महसूस होता है कि जैसे हम उसे पहले से पहचानते हैं। ये नेचुरल ह्यूमन ब्रेन का स्वभाव है। आम इंसान में ये टू टू थ्री परसेंट होता है, जबकि आपके लड़के को हंड्रेड परसेंट है। बाय the way, आपका बेटा हैदराबाद कभी आया है?
बिजनेस के काम से महीने में एक बार ये यहाँ आया करता था डॉक्टर।
बस यही प्रॉब्लम है। इनके ब्रेन का मेन ट्रैक इरेज हो गया है और सब ट्रैक ही काम कर रहा है। इसीलिए हैदराबाद और आसपास की जगह और यहाँ के आदमी ही इनको याद है। मुझे लगता है इन मैडम जी और बाकी सबको इन्होंने कभी देखा होगा, इसी कारण से इस तरह बिहेव कर रहे हैं। मिस्टर गोडसे, इस समय आपका ब्रेन जो भी आपसे कहता है उसे नजरअंदाज कर आपको अपने माता पिता की बातों को अमल में लाना चाहिए।
महालक्ष्मी, तुमसे एक बार बात कर सकता हूं? ये मेडिकल टेस्ट्स, डी एन ए reports, ये सब नकारने वाले सच हो सकते हैं। आप लोग जो कह रहे हो वो भी सही हो सकता है। मैं आप लोगों की बातों पर अब यकीन करने लगा हूं। धीरे धीरे सच मेरी समझ में आ रहा है। तुम्हारे लिए मेरा प्यार प्यार नहीं, भ्रम था।
देखो, एक सच को सौ बार बोलकर झूठ साबित कर सकते हो, लेकिन एक झूठ को हजार बार बोलकर भी सच साबित नहीं कर सकते। लेकिन तुम्हारी हालत देखकर मुझे तुम पर तरस आ रहा है। तुम्हारे अंदर सच्चे प्यार की भावना है, हैट्स ऑफ। लेकिन अफसोस कि जिस लड़की को तुम ढूंढ रहे हो वो महालक्ष्मी मैं नहीं हूँ। और देखो, तुम्हारी एक बहुत ही प्यारी पत्नी है, फैमिली है, जो इस प्रॉब्लम में तुम्हारे साथ हैं। प्लीज मुझे भूल कर मुंबई जाकर अपनी इस प्रॉब्लम की ट्रीटमेंट करवा के एक नॉर्मल इंसान की जिंदगी जियो। मैं तुम्हारे लिए दिल से दुआ करती हूँ। Bye, take care.
बेटर ट्रीटमेंट के लिए यू एस डॉक्टर से भी पूछा जा रहा है ग्रैंडपा।
ए, तूने मुझे मारा क्यों?
Hey man, very funny, what are you talking?
तूने मेरे सर पे क्यों मारा?
मैंने आपके सर पे कब मारा? I just came from America. मेरे ग्रैंडपा के ट्रीटमेंट के लिए आया हूँ। आपको भी फर्स्ट टाइम देख रहा हूँ।
तूने मुझे यहां मारा, गोल्फ शॉट मारा।
मैं कैसे गोल्फ शॉट मारूंगा? मेरा तो एक हाथ ही नहीं है। चलो चलें।
गोडसे बेटा, गोडसे बेटा, क्या हुआ? तुम ठीक तो हो ना? उठ जा बेटा, उठ जा।
माँ,
माँ कहा, ये शब्द सुनने के लिए मेरे कान तरस गए।
मुझ में ही कमी है ये समझ में आ गया। हम लोग मुंबई चले जाते हैं माँ।
हम अभी चलेंगे बेटा, अभी चलेंगे।
रुक जा, मैंने कहा रुक।
नंदिनी, ए,
कहाँ भागेगी? मेरे पास आ, आजा।
छोड़ो उसे। माँ, इसने मुझे छूने की कोशिश की।
हाँ, तो क्या डाला कमर पे हाथ? इतनी छोटी सी बात में शोर क्यों मचा रही है? अच्छे खासे मूड की वाट लगा दी तूने। चल मेरे साथ, सीधे से चल वरना जबरदस्ती ले जाऊंगा।
ए, देख मैं तुझसे कह रही हूँ, मेरी बेटी का हाथ छोड़ दे, छोड़ उसे।
ए, छोड़ दूंगा इसे, दस मिनट चुप रह। पहले मुझे इसके साथ थोड़ी मस्ती करनी थी।
तू इंसान है या जानवर? छोड़ उसे।
मुझ पे हाथ उठा दिया।
आप लोगों को अपने माँ बाप समझकर मैंने काफी टॉर्चर किया है। इस गलती को सुधारने के लिए आपसे माफी मांगने आया हूं माँ जी। लेकिन एक बात मैं दावे से कह सकता हूं कि मेरे आने से पहले यहां जरूर कुछ गलत हो रहा था।
सॉरी बोल के हो गया, चल निकल। ये मेरी फैमिली का प्रॉब्लम है, समझा तू?
फैमिली आप ही की होगी, लेकिन प्रॉब्लम होगा तो कोई भी सॉल्व कर सकता है।
तू यहाँ क्या सॉल्व करने आया है? बीच में आकर मूड खराब कर दिया। चल निकल यहाँ से। घूर क्या रहा है बे?
ए, अगर इस लड़की से तूने कोई जबरदस्ती की तो तुझे पीने के लिए भी पानी नसीब नहीं होगा।
हाँ, ये मेरी प्रॉपर्टी है, इसलिए मेरा इस पर पूरा हक है।
औरत कोई संपत्ति नहीं है कि उस पर हक जताया जाए। दुनिया पर शासन करने वाली शक्ति है ये, जो तुझ जैसे शैतान को भी खत्म कर दे।
अरे तेरा प्रवचन तेरे पास रख और निकल यहां से।
मेरा यहां आना ऊपर वाले का फैसला था, लेकिन यहां से जाना कब है ये मेरा फैसला होगा।
चलो बेटा, चलो, झगड़ा छोड़ो, चलो बेटा,
बेटा, बेटा चलो, हम चलते हैं, चलो।
मां, इनकी बातों में फरेब है, इनकी नजरों में धोखा दिखाई दे रहा है।
बेटा चलो,
अपनी नजर सीधी रख।
बेटा चलो, मैंने कहा चलो बेटा, चलो, मेरी बात मानो बेटा।
बेटा चलो, चलो बेटा।
अरे ये क्या कर रहे हो?
रुक जाओ।
तू जैसा जानवर मेरा भाई नहीं है। जन्म दिया हुआ मेरा बेटा आंखों के सामने पागल बन के घूम रहा है। हमारी वजह से इसकी आज ये हालत हो गई है। इसके लिए अब तक मैं चुप बैठी रही। आज सबके सामने कहती हूँ कि यही मेरा बेटा है। बेटा, तुम मेरे ही बेटे हो, तुम मेरे बॉस हो, तुम कोई कोर्ट से वोट से नहीं हो, मेरे बॉस हो। मुझे माफ कर दे बेटा।
मां,
हाँ, तुम मेरा बेटा है, मेरा बेटा।
Oh shit! तू किसी काम की नहीं है, पूरा खेल बिगाड़ दिया तूने। हे, देखो वो यहां से जिंदा ना लौट पाए।
बॉस, बॉस, मैं ही तुम्हारी महालक्ष्मी हूँ, मैं ही तुम्हारी महालक्ष्मी हूँ। भैया, उसने बहुत जुल्म किए हैं, उसे बिल्कुल मत छोड़ना भैया, उसे मत छोड़ना।
नहीं, भाग यहां से, भगा भगा, जल्दी कर। ए, रोक रोक रोक, वो सामने आ रहा है।
ए, माँ को कांटा भी चुभ जाए तो बेटा सह नहीं पाता, और तुम मेरी माँ पर हाथ उठाओगे और मैं खामोश खड़ा देखता रहूंगा, काट के रख दूंगा।
ये हाथ तुझे याद है? गोल। तेरी मौत मेरे हाथों लिखी है।
आजा।
ए, मारो उसे।
ए, मुझे सुलाने के लिए तू क्या, तेरा बाप भी ऊपर से नीचे आएगा ना तो कुछ नहीं कर पाएगा। तुम जैसों से निपटने के लिए ऊपर वाले ने मुझे अलग सी शक्ति दी है। मेरे बदन के किसी भी हिस्से को अगर छूने की कोशिश की तो तेरा the end.
क्या हो रहा है वहां?
युद्ध युद्ध हो रहा है यहाँ।
ए, कौन बोल रहा है?
गोडसे, गोडसे उर्फ boss.
Boss?
Yes boss, universal name, no need for introduction.
मैं कौन हूं पता है?
Bhardwaj, chief minister of the state.
तुम्हारी इतनी हिम्मत कि सी एम से इस तरह बात करो?
तुझसे बात करने के लिए हिम्मत किस लिए? नोकिया में डोकोमो का सिम डालो और चालू हो जाओ।
मेरा नेटवर्क तुझे नहीं पता।
तेरा फ्यूचर क्या है ये मुझे पता है।
तेरा तो खून बहेगा।
वो छोड़, मैं यहाँ खून की नदी बहाने जा रहा हूँ, हिसाब किताब बराबर करने जा रहा हूँ।
जानता है क्या कर रहा है? तू अकेला है बच्चे।
हाँ, लेकिन सौ पर भारी हूँ।
मेरा टारगेट नहीं चूकता।
अबे तेरे टारगेट की ऐसी की तैसी।
तीन किलोमीटर तक मेरी सिक्योरिटी है।
कहीं भी छुप जा, ढूंढ निकालूंगा।
आएगा तो मरेगा।
सुभाष चंद्र बोस की डेथ डेट नहीं है, इस बॉस का भी कुछ ऐसा ही है। आ रहा हूँ, आऊंगा।
आना तू, फिर आ, आजा।
तो खुशकिस्मत है कि तू अपने चमचों के मरने की चीखें सुन रहा है। ए, तेरा मरना तो कंफर्म है, जिसे याद करना है कर ले, क्योंकि तुझे बचाने के लिए तेरा बाप भारद्वाज भी यहां नहीं पहुंच पाएगा। Be ready to face.
एक इंसान को पागल बनाने के लिए मैंने क्या क्या नहीं किया। कोशिश की कि वो अपने अस्तित्व को ही भूल जाए। सक्सेस मेरे कदम चूमने ही वाली थी कि मेरे एक प्यादे की हवस की वजह से सारा प्लान चौपट हो गया।
ऐसी समस्या तुम्हारे लिए कोई नई बात नहीं है Bhardwaj. By the way, Trimax company वाले अपने फार्म हाउस में हमारा वेट कर रहे हैं। तुम आगे चलो, मैं बाद में आता हूं।
Alpha to Charlie, all system target moving, all station alert.
Security alert, jumbling two and four. Jumbling three and five.
Okay
Jumbling all cars. Jumbling all cars.
भांजे, मैं एंटर हो गया हूं। अब बता सी एम किस कार में है?
बताता हूं मामा।
Security alert, security alert, step down road.
मामा सी एम सेकंड कार में।
इतना परफेक्टली कैसे बता सकते हो तुम?
एक वी आई पी की कार को चलाने वाले ड्राइवर को थोड़ा टेंशन रहेगा, मेरी गेसिंग यही कहती है।
Security alert, near farmhouse road, jumbling all cars.
मामा मैं फर्स्ट पोजीशन पर जा रहा हूं, तुम थर्ड पोजीशन ले लो।
ओके भांजे,
मामा स्लो डाउन।
ओके भांजे।
Yes.
Stop all cars, stop! C M is missing. जाओ और ढूंढो। Come on, move.
A, mobile पर बहस करना मुझे पसंद नहीं है। अपनी आदत है डायरेक्ट अटैक।
तुझे होश भी है, तू क्या कर रहा है?
ड्राइविंग ड्राइविंग किया। रॉन्ग रूट पर जाने वालों को मेरे सही रूट का सिर्फ एक सैंपल दिखाया है। चारों तरफ तीन किलोमीटर तक तेरी सिक्योरिटी है ना, तेरे साये को भी कोई टच नहीं कर सकता ना। मैं तुझे तीन किलोमीटर नहीं तीन फुट के फासले पर ले आया। क्यों पसीने छूट रहे हैं? तेरी कहानी से शुरू करके मेरी कहानी पे खत्म करेगा या मेरी कहानी से शुरू करके तेरी कहानी पे खत्म करेगा? Choice is yours.
कुछ समय पहले राष्ट्र के मुख्यमंत्री सीवियर हार्ट अटैक की वजह से हॉस्पिटल में भर्ती हो गए हैं। हार्ट स्ट्रोक की वजह से उन्हें हॉस्पिटल में लाया गया है। उनके बारे में जैसे ही हमें कोई ताज़ा खबर मिलती है हम आपको बताते रहेंगे। सी एम को मिलने के लिए बड़े बड़े वी I P कतार में खड़े हैं, लेकिन उनके बेटे और करीबी रिश्तेदारों के अलावा किसी को मिलने की इजाजत नहीं है। उन्हें कड़ी सुरक्षा में रखा गया है।
डॉक्टर, भाई साहब का क्या हाल है?
अब उनकी कंडीशन आउट ऑफ डेंजर है। उनको जो स्ट्रोक आया था वो बहुत ही मैसिव स्ट्रोक था। वो उस वक्त तो उन्होंने सह लिया, लेकिन अब उनका हार्ट वीक हो चुका है। अगर ऐसा स्ट्रोक दोबारा आया तो उनका बचना मुश्किल है। कोई टेंशन वाली बात उनके कान में कभी ना पहुंचे, इस बात का ख्याल रखिएगा।
उन्हें क्या एक बार देख सकता हूं?
Why not, sure.
अरे भाई साहब, ये क्या हो गया?
आज नहीं तो कल ये दिन आना ही था। मुझे अपनी नहीं जनता की फिक्र सता रही है। जनता की बहुत सारी समस्याएं हैं।
वो सब बाद में देखेंगे, पहले आराम कर लो।
अगर इन्हें फिर से स्ट्रोक आया तो जीना मुश्किल हो जाएगा।
लेकिन स्ट्रोक तो आएगा ही, स्ट्रोक तो आएगा ही।
सीवियर हार्ट अटैक आने की वजह से हमारे प्रदेश के मुख्यमंत्री जी को इस हॉस्पिटल में एडमिट किया गया था। हमें बताते हुए अफसोस हो रहा है कि दोबारा हार्ट अटैक आने की वजह से उनकी मृत्यु हो गई है। उनका अंतिम संस्कार करने के लिए उनके बेटे उन्हें घर ले जा रहे हैं। उनका दर्शन करने के लिए पूरा शहर उमड़ उठा है।
हमारी पार्टी और स्टेट के लिए मेहनत करने वाले हमारे भाई साहब का देहांत सबके लिए बड़े दुख की बात है। जनता को उनसे बहुत सारी उम्मीदें थीं, उनकी उम्मीदें अब सच करेंगे हमारे भारद्वाज जी। उनके स्थान पर अब मैं इनको बिठाना चाहूंगा। भारद्वाज जी आइए।
नमस्ते।
भारद्वाज जी, मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है। वैसे तो इनकी स्वाभाविक मौत है, पर पता नहीं क्यों मेरा दिल नहीं मान रहा। हर चीज पे नजर रखने वाले अपोजिशन के लोग कल कोई बखेड़ा ना खड़ा करें, हम सी बी आई इंक्वायरी करवा लेते हैं।
आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। इस फाइल पे सबसे पहले मेरा दस्तखत होगा।
जैसा सोचा था बिल्कुल वैसा ही हुआ। I am proud of you. बहुत मेहनत से मिली है तुम्हें यह सीट, इसे संभालना।
इस सीट से मुझे हिलाने वाला ना है ना आएगा।
ए सी बी आई, अंदर किले में मालिक की बहुत बड़ी पूजा चल रही है। तुम चाहते हो कि उसमें तुम्हारी समाधि की भी पूजा की जाए? चले जाओ।
सत्यनारायण।
Yes sir.
हम लोग गेट के पास कितने बजे आए?
बराबर नौ बजे सर।
ये मेरे सामने कितने बजे आया?
नौ बजकर दो मिनट पर सर।
तो एक काम करो, नौ बजकर दो मिनट से लेकर नौ बजकर बारह मिनट तक बॉस मिसिंग इन एक्शन ऐसा लॉग बुक में एंट्री अभी कभी करो।
Okay sir.
लगता है मेरी बात तुम समझे नहीं।
कुछ लोग मारेंगे तो एक्सरे में दिखाई देगा और कुछ लोग मारेंगे तो स्कैनिंग में दिखाई देगा। अगर मैं मारूंगा तो हिस्ट्री में सुनाई देगा।
सत्यनारायण, और कितना टाइम बाकी है?
पांच second sir. Perfect timing sir.
Sir आप कहें तो रेड शुरू करें।
First pray to the God, next prepare for the raid.
साहब, इस हवन से आपके परिवार में समृद्धि, शुभ लाभ, सुख शांति आएगी, शत्रुओं का नाश होगा, आपको संपूर्ण ऐश्वर्य प्राप्त हो, इसके लिए माताजी के।
पंडित जी जरा रुक जाइए, ऐश्वर्य की जरूरत नहीं है, चाहे तो मैं ही भगवान को दे देता हूं। आप आयुष्मान भवा कह सकते हैं।
आपके लिए आयुष्य मांगना बेकार है, किसको कितना देना है यह भगवान निर्णय कर चुका है।
तुम ज्यादा बात कर रहे हो।
तुझे दिया हुआ टाइम एक्सेस हो गया है। Start the raid.
Hmm, peon से लेकर चीफ मिनिस्टर तक सब मेरा पैर छूकर आशीर्वाद लेते हैं। मुझसे कोई ऊंची आवाज में बात नहीं करता।
जिस घर में दीपक जलता है वहां धुआं छोड़ना ठीक नहीं। बेसिकली मैं एक स्मोकर हूं। बचपन में पढ़ाई की, जवानी में ऐश किया, लेकिन एक लिमिट तक। साथ ही साथ अच्छी आदतें भी अपनाई। तू भी अपना ले।
मेरा हुक्म यहाँ का कानून बन जाता है। तेरी औकात क्या है? तू है कौन जो मुझे सिखा रहा है? मेरे बारे में सब कुछ पता करने के बाद ही तुझे इस किले में कदम रखना था।
कदम रखने के लिए इनविटेशन की जरूरत नहीं है, इंफॉर्मेशन काफी है।
मेरी कहानियां तुम्हें यहाँ की जनता से पूछनी चाहिए, सब जान जाओगे।
कौन सी चंदा मामा की कहानी है बे?
साक्षात श्री कृष्ण भगवान मेरे रूप में फिर से जन्म लिए हैं, ऐसा यहाँ की जनता का कहना है। यह है कहानी।
तू और कृष्ण भगवान, ब्लडी फूल। तुझे पता है कृष्ण भगवान का मतलब क्या है? कंस को मारने, राक्षसों का विनाश करने और ऋषि मुनियों की रक्षा करने के लिए इस धरती पर उतरे थे वो। तुझ जैसा कुकर्मी क्या जाने के भगवान कृष्ण क्या थे। अरे मुझ जैसे सामान्य मनुष्य के सामने भी तू टिक नहीं पाएगा। और खुद को कृष्ण का अवतार कहता है। खुद को शेर कहने वाले तुम तो पहाड़ के चूहे से भी छोटे हो। ए फूल, चार बदमाशों को अपने साथ रखकर अपने आप को तीस मार का समझने वाले, तू है क्या? चाहूं तो अभी मसल दूं।
आफ्टर ऑल सी बी आई का मामूली मुलाजिम है तू, जब चाहूं तुझे कुचल सकता हूं।
हाँ?
मैं सी बी आई का मुलाजिम हूं, इसीलिए अभी तक तू मेरे सामने सही सलामत बैठा है। अगर मैं अपने असली रंग दिखाने पे आ जाऊंगा तो कितनी भी कोशिश कर ले, तेरे जितने भी कॉन्टैक्ट है सारे इस्तेमाल कर ले, तुझे मरने से कोई नहीं रोक सकता, कोई नहीं।
अगल बगल के तीनों राष्ट्र के सी एम से पूछो मैं कौन हूं, मेरे नेटवर्क के बारे में तुम जान जाओगे।
तुझे जरा अपने नेटवर्क का जलवा दिखाऊं? Sujata,
Reporting sir.
Prabhakar,
Prabhakar reporting sir.
हाँ,
ये मेरी रेंज है। जरा अपने हाथ की घड़ी निकाल, क्योंकि तेरा टाइम खराब चल रहा है।
अब क्यों
चल निकाल। ये तेरी सीक्रेट लॉकर की।
ये बात तुझे?
एक बार किसी शैतान का टारगेट फिक्स किया तो उसके घर में बड़ा होने वाला पेड़ या उसका भौंकने वाला कुत्ता भी हो, वो मेरे कंट्रोल में आ जाता है। पैरो।
सर, रेड कंप्लीट हो गया।
गुड। इसके राशन कार्ड से लेकर पासपोर्ट तक सब कुछ जब्त कर लो, तभी ये जरूरत पड़ने पर हाजिरी देगा। सत्यनारायण इसका अंगूठा ले लो।
सर, Okay sir.
सैकड़ों को मारकर जो पैसे मैंने कमाए थे वो इतनी आसानी से तुम मुझसे छीन लेगा? तू मुझे क्या पागल समझता है जो मैं चुपचाप तमाशा देखते रहूंगा? एक कदम, एक कदम भी तूने अगर आगे बढ़ाया तो मैं इसका भेजा उड़ा दूंगा। हम्म।
ड्यूटी के लिए मैं मरने को भी तैयार हूं सर, लेकिन इसे मत छोड़िएगा सर।
सत्य की राह पर चलने वाला छोटा आदमी बड़ा बन सकता है, वही बड़ा आदमी जब बेईमानी की राह पर चलता है तो सीधा परलोक सिधार जाता है। सोने के सिंहासन पर यह देशद्रोही जच नहीं रहा है। Remove the body, recover the throne. मां, लड़के वालों के आने का टाइम हो गया है, सब तैयार है ना?
तुम्हारी बहन को छोड़कर सब तैयार हैं। तीन घंटे हुए अब तक तैयार नहीं हुई।
<laughs> अरे उसकी शादी है, टाइम तो लेगी ना।
भांजे, सामने पैदा हुई बच्ची की शादी हो रही है, यहाँ मरने की उम्र हो गई और अभी तक शादी नहीं हुई।
हम्म। <laughs>
वो देखो, वो आ गए।
कैसा लगा दूल्हा?
धार लगी तलवार जैसा है।
<laughs> चश्मे उतारो और जरा देखो, मीठी वाली छुरी भी है।
ये, ये क्या है भांजे?
वो दूल्हे की बड़ी बहन है मामा।
बाप रे, देखते ही चमड़ी निकाल देगी।
नमस्ते जी।
चढ़ती है तो उतरना मुश्किल, उतरती है तो चढ़ना मुश्किल, क्या करूं मैं तेरा?
ये मेरी बड़ी बेटी है महालक्ष्मी, एम बी ए कर चुकी है, महालक्ष्मी फाइनेंस कंपनी की एम डी।
ये हमारा बड़ा बेटा है, सी बी आई में ज्वाइंट डायरेक्टर के पोस्ट पर है।
अरे बिटिया के बापू के बापू का फोटो है।
बापू की फोटो नहीं है, तू चुपचाप बैठ।
लड़का लड़की एक दूसरे को पसंद करते हैं, फिर हमें और क्या चाहिए?
इनका आपस में एक दूसरे को पसंद करना काफी नहीं है, ये दहेज अच्छा देंगे तो शादी होगी। अब बोलो, क्या तुम इसके लिए तैयार हो?
एक सी बी आई ऑफिसर के सामने दहेज लेना और देना दोनों ही गुनाह है।
अरे तू चुप हो जा बेटा, आप पूछो ना बेटी। लड़की वाले हैं हम।
हमें चाहिए एक लाख चौबीस हजार तीन सौ पच्चीस रुपए और ये पैसे तुम्हें शादी से पहले देने होंगे।
बाप रे बाप रे, ये तो लोन अमाउंट है।
ये क्या है बेटी, मांगना है तो छह लाख या सात लाख मांगना चाहिए। ये एक रुपया दो रुपया का क्या मतलब है बेटा?
ये आप अपने बेटे से पूछिए और इनके पीछे छुपे हुए टू बाई टू से भी।
पहले इन दोनों का रिश्ता तो तय हो जाए, फिर हमारे बीच की मैथमेटिक्स सॉल्व करेंगे।
शगुन की थालियां बदली कीजिए वरना मुहूर्त निकल जाएगा। ओम भूर्भुवः स्वः तस्य वितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्।
अरे कोई इसका मुंह बंद कराओ।
कराओ। अरे रे, ये, ये लीजिए, टेंशन मत लीजिए, सब ठीक हो जाएगा।
ए, चुप कर, जब देखो नाटक करती रहती है। अरे अरे अरे, ऐसे शुभ मौके पर ऐसे मनहूस को लाना ही नहीं चाहिए। ओल्ड एज होम भेजकर पीछा छुड़ा लो। तेरी इतनी हिम्मत, तूने मुझ पे हाथ उठाया?
चुप रहो, बुजुर्गों की बेइज्जती करोगे तो आगे पीछे कुछ नहीं देखूंगा। तुमने आखिर ने क्या समझ रखा है? तुम्हें धर्म के बारे में, व्यवहार के बारे में, संसार के सारे अच्छे नियमों के बारे में बताने वाले यही लोग हैं। उस जमाने को और अपने जमाने को अगर किसी ने जोड़ कर रखा है तो यही देव समान बुजुर्ग लोग हैं। अगर बड़े बूढ़े रास्ता नहीं दिखाएंगे तो हमारे देश की संस्कृति देखते ही देखते खत्म हो जाएगी। मनुष्य में प्रेम नहीं रहेगा, बच्चों के चेहरे से मुस्कान हट जाएगी, प्यार वाले निवाले नहीं होंगे, लोरियां नहीं होंगी, दादा दादी की कहानी भी नहीं रहेंगी। अगर ये लोग ओल्ड एज होम्स में चले जाएंगे तो हमारा भविष्य फिर से स्टोन एज में चला जाएगा। आप हमारे मेहमान हो इसलिए छोड़ रहा हूं, दूसरा कोई होता तो ऐसा सबक सिखाता कि याद रखते। सॉरी, मेरी वजह से मुहूर्त का टाइम चला गया।
शगुन की थालियां बदलने के लिए सिर्फ अच्छे मुहूर्त की नहीं बल्कि अच्छे लोगों की जरूरत होती है। माँ, तुम्हें एक बम्पर ऑफर दे रही हूँ, अपने बेटे के साथ साथ अपनी बेटी की भी शादी करवा लो। उसी मंडप में उसी पंडित से धूमधाम से शादी करवाओ। अगर ऑफर क्लोज हो गई तो अच्छा दामाद मिस कर दोगी।
तुम्हारी नजर में तुम्हारे लायक कोई लड़का है?
तुम्हारे सामने ही तो है माँ।
क्या हुआ भारद्वाज, यहाँ अकेले बैठकर क्या सोच रहे हो?
हम्म, इस प्रदेश को ऊपर कैसे ले जाऊं यही सोच रहा हूं। बैठिए।
नमस्ते सर।
उस ग्रीन प्रोजेक्ट के डील के बारे में मैंने और महेंद्र ने सारे डिस्कशन कर लिए हैं। हमारे एक्सपेक्टेड पेमेंट के अलावा फिफ्टी परसेंट पार्टनरशिप भी देने को तैयार है।
आपको बस इस प्रोजेक्ट में आने वाले लीगल प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना है सर।
तुम्हें अक्ल है? चीफ सेक्रेटरी होकर मेरे पास ऐसे प्रपोजल्स लेकर आते हो। इस फाइल पर अगर दस्तखत करूंगा तो पता है क्या होगा? सदियों से इसी जगह पर जी रहे एक सौ पच्चीस जंगली जाति वाले इस प्रोजेक्ट से बेघर हो जाएंगे। इस ग्रीन प्रोजेक्ट से बूढ़े, बच्चे, औरत, मर्द सब के सब बर्बाद हो जाएंगे। उन लोगों के लिए कुछ अच्छा करेंगे तो जनता हमें प्यार करेगी और वोटों से लाद देगी, नहीं तो करोड़ों रुपए खा गए ऐसा कह के मुंह पे थूकेगी। मेरे टेबल पर यह फाइल आगे से नहीं आनी चाहिए। Get out.
Not approved को नोट अप्रूव्ड करके करोड़ों रुपए के घोटाले का इल्जाम तुम्हारे स्वर्गीय पिता पर लगा दिया। अगर ये बात तुम्हारे मामा जी को पता चली तो तुम्हें परेशानी हो सकती है।
अपने रास्ते में आए बड़े पापा को नहीं छोड़ा तो वो तो मामा है। बनर्जी, डॉक्टर पेशेंट को इंजेक्शन देने से पहले ऐसा क्यों करते हैं?
सिरिंज में एयर ब्लॉक हुआ तो वो एयर बबल सीधे आदमी के बॉडी के नसों में जाकर हार्ट वॉल्व्स ब्लॉक कर देता है, जिसकी वजह से इंसान की मौत हो जाती है।
मामा और मेरा एक ही ब्रांड है और वो रोज शाम को दो पैग ज्यादा पीकर निकलते हैं। आज का पैग लास्ट होगा। उनकी मौत कैसे हुई ये पोस्टमार्टम से भी पता न चले।
Good morning sir.
Welcome boss. Appointment के बगैर उस गुंडे का चैप्टर टेरिफिकली क्लोज किया तुमने। Very proud of you. Please sit down.
Thank you sir.
Now coming to the point, ये हैं सेंट्रल हेड ऑफिस से आए हुए स्पेशल ऑर्डर्स। इस बीच हाल ही में मारे जा चुके एक्स सी एम की डेथ पर सी एम को उनकी पार्टी के कुछ मेंबर्स पर शक है और इस तरह के केस के लिए तुम्हारे जैसा डेडिकेटेड ऑफिसर ही चाहिए। तुम्हारा टैलेंट और ट्रैक रिकॉर्ड देखकर इस केस को इन्वेस्टिगेट करने के लिए तुम्हें ही डेप्यूट किया है और तुम्हें इस काम पर इसी वक्त जाना होगा। Your orders.
Thank you sir. लेकिन हमारे सी एम साहब की natural death due to heart attack हुई है, यही पेपर में पढ़ा था मैंने।
You are right, but opposition party वालों का मुंह बंद करने के लिए, जनता को डाइवर्ट करने के लिए ऐसे ट्रिक्स प्ले करना पॉलिटिशियंस के लिए मामूली बात है। Case file.
I will do my best sir. Rajiv, Thank you.
उनके सी एम होने के पहले से ही मैं उनका ट्रीटमेंट कर रहा हूं।
देखिए सर, मुझे उनकी फैमिली की टोटल हेल्थ हिस्ट्री की फाइल चाहिए होगी।
उन्हें जो आया था वो एक मैसिव स्ट्रोक था and that is hundred percent natural stroke.
तुम्हारी भेजी हुई सारी फाइल स्टडी की है मैंने। चीफ मिनिस्टर को फर्स्ट स्ट्रोक आने के बाद डॉक्टर ने जो भी ट्रीटमेंट दी वो बिल्कुल करेक्ट है। उनके बॉडी कंडीशन के हिसाब से सेकंड स्ट्रोक आने के बाद उनके जीने के चांसेस बहुत कम थे।
हॉस्पिटल में रिकॉर्ड हुआ सी सी टी वी फुटेज यही है सर।
ये डिस्टर्बेंस क्यों है?
उस दिन ठीक इसी समय हमारे हॉस्पिटल में सभी सी सी टी वी कैमरे के फुटेज में ऐसा ही डिस्टर्बेंस आया था सर।
उसी समय आपके हॉस्पिटल में पावर फ्लक्चुएशन जैसा कुछ हुआ था क्या?
ऐसा होने का कोई चांस ही नहीं है सर। हमारे पास high quality electrical power system है sir।
Open the door. Hello, T V nine news channel.
जी कहिए। Yes.
जिस दिन मुख्यमंत्री गुजरे थे उसके सुबह के साढ़े पांच बजे आपके चैनल में कौन सा प्रोग्राम टेलीकास्ट हो रहा था?
उस समय हमारे चैनल में भक्ति प्रोग्राम टेलीकास्ट हुआ था।
उन्हें जो आया था वो एक मैसिव स्ट्रोक था and that is hundred percent natural stroke.
उनके बॉडी कंडीशन के हिसाब से सेकंड स्ट्रोक आने के बाद उनके जीने के चांसेस बहुत कम थे।
मतलब स्ट्रोक आया। सी एम टी वी देखते देखते मर गया क्या?
उस समय हमारे चैनल में भक्ति प्रोग्राम टेलीकास्ट हुआ था।
तो सी एम भक्ति प्रोग्राम देखते हुए क्यों शौक से मर गया? सी एम की आंखों में डर दिखाई दिया। डरने की वजह क्या हो सकती है? सी C T V camera footage में यह डिस्टर्बेंस आया था। मतलब जो सी एम देख रहा था वो भक्ति का प्रोग्राम नहीं था, कुछ और ही था। जिस दिन सी एम गुजरे, हॉस्पिटल बैकयार्ड में ड्राइविंग तुम ही कर रहे थे। उस दिन वैन में क्या हुआ था? मैंने पूछा उस वैन में क्या हुआ था?
सर, अब सब कुछ हमारे कंट्रोल में है। सी एम जो भी चैनल ऑन करें वो वही देखेंगे जो हम चाहते हैं।
इस राज्य के सबसे महान इंसान, लोगों के चहेते नेता, जिन्हें लोगों का दिल जीतना बखूबी आता है, हमारे चीफ मिनिस्टर का असली रूप सबके सामने आ गया है। लड़कियों के साथ किए अश्लील व्यवहार का टेप स्टूडियो एन के हाथ लग गया है। वो विजुअल्स एक्सक्लूसिवली आपके लिए।
नहीं, ऐसा नहीं हो सकता।
इस विजुअल्स को देखकर जनता शॉक्ड हो गई है। जिसे जनता भगवान की तरह मानती है, उनके इस बर्ताव से जनता में क्रोध है और उन्होंने राज्य में तोड़फोड़ शुरू कर दी है। ये सनसनीखेज खबर सुनकर पार्टी के सारे कार्यकर्ताओं ने आत्महत्या कर ली है।
सी एम के बेटे के कहने पर उस दिन मैंने सिस्टम को हैक किया था।
हत्यारे चाहे जितने भी शातिर क्यों ना हो, उन्हें छोड़ूंगा नहीं।
क्या सर बहुत हैप्पी लग रहे हो? एक्स सी एम का केस सॉल्व कर दिया क्या?
ऑलमोस्ट।
आपको ये तो नहीं लग रहा है उनका मर्डर हुआ है?
Of course.
Sir आप जो केस डील कर रहे हैं वो आपको थोड़ा डेंजर नहीं लग रहा?
रविंद्र, क्लियर बोलो, मुझे गोलमोल बातें पसंद नहीं।
एक्स सी एम के डेथ केस में हाई लेवल के बड़े अधिकारी इन्वॉल्व है ऐसा मुझे लग रहा है सर। अगर उनके बारे में आप पता करेंगे तो आपकी जान को खतरा हो सकता है सर। मेरी राय पूछो तो कंट्रोवर्सी के बिना ये केस खत्म कर दीजिए। हम ड्यूटी किस लिए करते हैं? जिंदगी जीने के लिए ना। फिर मौत को घर का रास्ता क्यों दिखा रहे हैं?
कॉफी ठंडी हो रही रविंद्र, पी लो इसे।
Thank you sir.
शर्म आनी चाहिए तुम्हें। तुम अपने जूनियर्स के लिए क्या एग्जाम्पल सेट कर रहे हो? मौत से डर लगता है तुम्हें? अगर तुम्हें चूड़ियां ही पहननी है तो जाकर कोई और जॉब कर लो। Bloody fool!
Bose, what nonsense is this? अपने ही कलीग को सबके सामने पीट रहे हो। तुम कोई सी बी आई ऑफिसर हो या रास्ते के गुंडे हो? सी बी आई का क्या मतलब होता है ये तुम्हें पता भी है या नहीं?
मैं आपको किताबी मतलब समझाऊं या वो मतलब समझाऊं जो ये जानता नहीं?
What do you mean?
I mean C B I का मतलब सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन, जो वी आई पी की सेवा करने के लिए नहीं होता। लेकिन आप शायद ये मीनिंग भूल चुके हैं। सी मतलब कमिटमेंट फॉर ड्यूटी, बी मतलब बाउंड फॉर ट्रूथ, आई मतलब इंटेग्रिटी फॉर the nation. ये मीनिंग ड्यूटी के लिए मरने वालों को पता है और इसी को वो फॉलो करते हैं।
You are crossing your limits. You are talking to your superior.
I know with whom I am talking to. मुझे पता है मैं किससे बात कर रहा हूं और मुझे पता है मैं क्या बात कर रहा हूं। एक वक्त था कि सोसाइटी को क्लीन करने के लिए सी बी आई बना था और अभी सिर्फ बड़ी बड़ी बातें करने के लिए रह गई है सी बी आई। मैंने हाथ बढ़ाकर तुझसे सेकंड क्या कर लिया? तुझे क्या लगता है तेरी हर बात मुझे सही लगेगी? पटक पटक कर मारूंगा, याद रखना। फाइनल वार्निंग दे रहा हूं, मेरे साथ काम करने वालों में पूरी ईमानदारी होनी चाहिए। जरा सी भी गड़बड़ मैं बर्दाश्त नहीं करूंगा, चाहे वो कोई मेरे से छोटा ऑफिसर हो या मुझसे बड़ा ऑफिसर हो, किसी को नहीं बख्शूंगा। सबका इंसाफ मैं ही करूंगा।
I am sorry sir, मुझसे अनजाने में बहुत बड़ी गलती हो गई। अगर आप ये केस किसी सच्चे ऑफिसर को दोगे तो आपकी पार्टी वालों को और विरोधी पार्टी वालों को आप पर कभी शक नहीं होगा, यही सोचा था मैंने। और जैसा कि आपका प्लान था, इस केस को बोस को दिया गया था, लेकिन उसने आपसे ही दो कदम आगे सोचते हुए इस केस को फिनिशिंग स्टेज पर लाके खड़ा कर दिया। और इसमें आपका हाथ है ये जानने में उसे ज्यादा वक्त नहीं लगेगा सर। उसे रोकना अब हमारे बस का नहीं है। You have to deal with him.
उस इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट में क्या है?
वही तो पता करने की कोशिश की थी सर। हमारे सी बी आई ऑफिसर्स ने सेंट्रल कमांड कंप्यूटर सर्वर में हमारे दिमाग को चकराने वाला एक फायरवॉल सिस्टम क्रिएट किया था सर.
फायरवॉल सिस्टम वो क्या है?
Rajesh,
Good morning sir.
India wide C B I security system design करने वाली टीम के ये दोनों स्पेशलिस्ट हैं सर।
क्या है ये न्यूसेंस?
हम जिसे न्यूसेंस समझते हैं उसने उसे नया सेंस बना दिया है सर।
तुम डिटेल्स बताओ, बोस की तारीफ मत करो।
Sorry sir.
हम्म हम्म
India में सी बी आई की छह जोनल हेडक्वार्टर्स हैं। ये हैं दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, चेन्नई, बैंगलोर और हैदराबाद। ये सब जोनल हेडक्वार्टर्स सबको मिलाते हुए हमने एक सेंट्रल नेटवर्किंग सिस्टम क्रिएट किया है। इसके जरिए किसी भी एक ब्रांच का फाइल दूसरे ब्रांच वाले कहीं भी और कभी भी देख सकते हैं।
जरूरत पड़ने पर एक दूसरे की फाइल आपस में एक्सचेंज भी कर सकते हैं। लेकिन बोस का क्रिएट किया हुआ फाइल कोई एक्टिवेट नहीं कर सकता है। उसके अंदर क्या है पता नहीं कर सकते हैं। बोस के अलावा कोई भी इसे ओपन नहीं कर सकता है। आसान शब्दों में बताऊं तो इस इन्वेस्टिगेशन फाइल के चारों तरफ उसने एक रक्षक दीवार बनाकर उसके बीच में एक किला बना दिया है। ये टोटल सिक्योरिटी प्रोसेस को ही पर्सनल फायरवॉल सिस्टम बोलते हैं सर।
तुम कुछ नहीं कर सकते हो।
हमारे जैसे हैकर्स इस फाइल को जबरदस्ती एक्सेस करने की कोशिश करें या टेम्पर या डिस्ट्रॉय करने की कोशिश करें तो ये चीज हम पर ही भारी पड़ सकती है। इस बीच उसे कोई मार डाले या डिपार्टमेंट से निकाल दिया जाए या फिर उसे किडनैप ही कर लिया जाए तो बात बन सकती है।
कैसे?
डिपार्टमेंट रूल्स के हिसाब से सी बी आई वाले अगर सेंट्रल डेटाबेस में अपना स्टेटस अपडेट करते हैं, जैसे बोस is dead, suspend हुआ है, मिसिंग हुआ, टर्मिनेट हुआ या कोई और रीजन से गायब हुआ, तो ये investigation report file automatically accessible हो जाएगी।
और तुरंत प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को, सेंट्रल होम मिनिस्टर को, गवर्नर को, मीडिया को ये सिर्फ एक सेकंड में पहुंच जाएगी। बोस अकेले ही इस केस को कंप्लीट करके फाइनल रिपोर्ट दे सकता है sir. Rajesh, you may go now. Okay sir. ये उसने ऐसा चक्रव्यूह बनाया है जिसे खुद अभिमन्यु भी नहीं भेज सकता है सर। समझ नहीं आ रहा क्या होगा।
उसने जिस चक्रव्यूह को मेरे लिए रचा है, मैं उसी में उसे अभिमन्यु बना दूंगा।
आओ बेटा।
अरे वाह, करेक्ट टाइम पे आए हो।
चलो जल्दी से रेडी हो जाओ, निकलना है।
इतनी क्या हड़बड़ी है माँ? वैसे कहाँ जा रही हैं?
मैं अकेली नहीं जा रही, सब साथ में जाएंगे। अपनी नंदिनी की शादी हो जाए तो मैं मंदिर में जाऊंगी, ऐसी मैंने मन्नत मांगी थी जो आज पूरी हो गई है।
मुझे ऑफिस में अर्जेंट काम है माँ, मैं नहीं आ पाऊंगा, आप लोग जाइए।
मैं कहूंगी तो भी आप नहीं आओगे क्या?
आ, आ, वो <laughs>
बहुत हो गया बहाना, चलो तैयार हो जाओ।
हाँ?
बचाओ! बचाओ! बचाओ!
हाँ? हाँ? न, माँ,
भैया!
नंदिनी,
सुनो बेटा,
पिताजी,
बेटा,
बॉस,
कुछ करो, बचाओ भैया।
बेटा।
भैया!
बेटा,
बेटा, बेटा।
बेटा, बॉस,
जो दुश्मन मेरे रास्ते में आता है मैं उसे हमेशा के लिए बंदी बना लेता हूं। डॉक्टर, कैसी कंडीशन है इसकी?
सर पर मार ज्यादा लगी है सर, लेकिन कोई खतरा नहीं है। सिर्फ तीन महीने की ट्रीटमेंट चाहिए इन्हें, फिर ये नॉर्मल हो जाएंगे।
नहीं होना चाहिए, किसी भी हालत में यह नॉर्मल नहीं होना चाहिए। इसे ना तो मरने देना है ना जीने देना है।
किसी भी पेशेंट को ऐसा करने के लिए कुछ मेडिसिन बनी हैं सर, उन्हें इंटरनेशनल मेडिकल काउंसिल रूल्स के हिसाब से इंडिया में हमेशा के लिए बैन किया गया है। ऐसी मेडिसिन को मंगवाकर हम एक्सपर्ट डॉक्टर से ट्रीटमेंट करवाएंगे तो आप जितने दिन चाहें उतने दिन इन्हें कोमा में रख सकते हैं।
अगर यह कोमा से बाहर आ गया तो?
बाय मिस्टेक अगर ये कोमा से बाहर आ भी गई तो ये दवाइयां इतनी इफेक्ट कर चुकी होंगी कि इनका ब्रेन एक वाइट पेपर की तरह ब्लैंक हो चुका होगा।
तो इमीडिएटली मेडिसिन मंगाकर ट्रीटमेंट चालू कीजिए। दुनिया का सबसे अक्लमंद इंसान कहीं ना कहीं गलती जरूर करता है, इसने भी वही किया है। इस केस के इन्वेस्टिगेशन की सारी डिटेल्स की फाइल बनाकर इसने फायरवॉल के सिस्टम में लॉक कर दिया है, जिसे सिर्फ यही खोल सकता है। बहुत ही अद्भुत दीवार इसने बनाया, लेकिन एक छोटा सा होल बंद करना भूल गया। वही होल हमारे लिए सिंह द्वार बन गया।
आ, कैसा होल?
Voluntary retirement. Bose ने वॉलंटरी रिटायरमेंट लिया है। ये स्टेटस सिस्टम में एंटर करते ही फाइल कभी एक्सेस नहीं होगी। बनर्जी, इमीडिएटली इसकी फैमिली को अपने कंट्रोल में लो।
हम्म
मैंने जो बोला अगर वो नहीं सुनोगे तो कोई जिंदा नहीं बचेगा, ना तू ना तेरी फैमिली।
तुम नहीं चाहोगे ना मैं इसकी इज्जत के साथ खेलूं?
उसे कुछ मत करो, हम तुम्हारी बात मानने को तैयार हैं।
प्रसाद, हमारी कोई भी चाल अननेचुरल ना लगे। पब्लिक की आंखों में धूल झोंकने के लिए उस पर ड्रंक एंड ड्राइव का केस बनाओ। इस तरह से मैंने तुम्हें एक जिंदा लाश बनाकर रख दिया था, लेकिन मेरी बदनसीबी कि कोमा में रहते हुए तुम्हारी एक दिन सांसें रुक गई।
He's dead.
No! ऐसा नहीं होना चाहिए।
मेरी टेंशन और बढ़ गई क्योंकि ये मेडिकल साइंस को भी पता नहीं चला कि तुझमें जान वापस कैसे आ गई। फिर मेरे सारे टेंशन दूर हो गए और तब मैंने स्टार्ट किया नया गेम, और उस गेम को मैंने नाम दिया ऑपरेशन गोडसे। होश में आने के बाद तू जिस दुनिया में जी रहा था वो मेरी ही बनाई हुई दुनिया थी। जिन लोगों से तू मिल रहा था वो सब तेरे लिए अनजान थे। मैंने तेरे आसपास इतना कंफ्यूजन पैदा कर दिया कि कौन तेरी माँ है और कौन तेरा बाप, तू समझ ही नहीं पाया। Mothers, nobody can stand in front of your power. तू मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। तुझे पता है क्यों? अब तेरा सी बी आई से कोई संबंध नहीं रहा। कोबरा के हलक से जहर निकाल लिया। सिर्फ तू डसता रहेगा लेकिन असर नहीं होगा।
अबे बिजली गिरने के बाद बादल की गड़गड़ाहट भी हम लोगों को एक सेकंड लेट सुनाई देती है। दहकते हुए इस जलते हुए सूरज को भी एक घंटे का ग्रहण लगता है, लगता है। देरी हुई तो क्या हुआ, ऐसा नहीं कि तेरा फैसला नहीं होगा। पाप का अंत होकर ही रहता है।
ऑलरेडी तेरे सारे पंख काट दिए, अब इतना क्यों उड़ रहा है?
ए, मेरा टेम्परेचर इतना है कि तेरा डी एन ए टेस्ट करने के लिए मुट्ठी भर राख भी नहीं मिलेगी। तुझसे गलती हो गई कि तूने मेरा नाम गोडसे रखा। गोडसे भी वायलेंट था और बोस भी वायलेंट थे। तुझे समझ में आया ये मुझे पता नहीं, लेकिन एक चीज मुझे समझ में आई है, गॉड से, यानी गॉड ने बोला कि तेरा फैसला मेरे हाथों होगा। अभी मैं तुझे नहीं मारूंगा। जानता किस लिए? मेरे हाथों मरेगा तो तेरा नाम इतिहास में लिखा जाएगा। जिस दिन तेरा पाप दुनिया के सामने उजागर होगा उस दिन तू सड़क पर मरेगा। तू कितना घटिया है ये मैं सबको बताऊंगा। चीफ मिनिस्टर, तेरा चैप्टर क्लोज करने का काउंटडाउन शुरू हो गया है।
इस खेल की बाजी मेरे हाथ है।
है? खेल तूने शुरू किया, खत्म मैं करूंगा। तेरे और मेरे बीच का फासला सिर्फ तीन फुट का रहेगा। आज के बाद तेरी तरफ बढ़ाया हुआ मेरा हर कदम तेरे विनाश के लिए होगा। तू बचना भी चाहे तो जमीन के अंदर धंसता ही चला जाएगा। तू भागना चाहेगा तो भाग नहीं पाएगा। तुझे छुपने के लिए यह आसमान भी छोटा पड़ेगा। और मैं ये सिर्फ कहने के लिए नहीं कह रहा हूं, I will prove it to you. मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा। तुझमें जितना दम है पूरा लगा लेना, लगा लेना, लगा लेना।
बेटा, तुम्हें जिंदा रखने के लिए तुम्हारे वॉलंटरी रिटायरमेंट पेपर पर दस्तखत करवाए थे।
तुम जिंदा रहो इसके लिए हमने उनकी हर बात मानी बेटा।
जिस हॉस्पिटल में तुम्हें एडमिट किया गया था उसी हॉस्पिटल में मेरे बेटे का ट्रीटमेंट चल रहा था। तब हमसे डॉक्टर साहब ने कहा,
हमारे हॉस्पिटल में एक आदमी कोमा से बाहर आया है, आपको ज्यादा कुछ नहीं करना है, बस माँ बाप की एक्टिंग करके उसे मना लेना है। और अगर आपने ऐसा नहीं किया तो आपके बेटे के साथ साथ आप भी नहीं बचेंगे।
हमारे बेटे को बचाने के लिए कोई रास्ता नहीं था, हम दोनों मजबूर थे।
हमसे जो गलती हो गई उसके लिए हमें माफ कर दो बेटा।
ये बच्ची हमारी भांजी है।
इन लोगों के नाटक की वजह से हम बातों बातों में पति पत्नी बन गए। ये झूठ है मुझे पता है, लेकिन ये सच होता तो मुझे बहुत खुशी होती।
हेलो हेलो, तुमने जिस कैरेक्टर की एक्टिंग की बहुत अच्छी की। जितने पैसे तुम्हें मिले उससे ज्यादा तुम लिपकी हो, चिपकी हो उससे। बस हाँ बस, तुम्हें देखती हूँ तो जलन होती है मुझे। अब ये सच और झूठ का नाटक बहुत हो गया, चलो निकलो यहाँ से।
हेलो, लीगली मेरे पास मैरिज सर्टिफिकेट भी है और मैं चाहूँ तो इन्हें अपने साथ मुंबई भी ले जा सकती हूँ। चलोगे?
यहाँ आओ। क्या है ये कहती है कि तुम्हें मुंबई ले जाएगी और तुम हो कि इसे कुछ कहते भी नहीं हो। जवाब दो इसे।
आ, आ, वो,
ये मेरे पति हैं, चलिए चलते हैं।
पति पति बोलेगी तो दांत तोड़ दूंगी तेरे। ये मेरा होने वाला पति है, चलो चलते हैं यहाँ से।
ये मेरे पति हैं।
भरद्वाज, देखो न्यूज में क्या आ रहा है।
हमारे चीफ मिनिस्टर की नेचुरल डेथ नहीं थी, वो एक प्री प्लान्ड मर्डर था और ये सब करने वाला एक गोडसे नाम का आदमी है जिसने अपना एक बारे जुर्म सरकार के सामने किया है, जिससे पूरा राष्ट्र हिल गया है। अब हम सभी को इंतजार है कि इस विषय पर हमारे मुख्यमंत्री क्या कहेंगे, क्योंकि ये उनके पिताजी की मौत का सवाल है।
उसे मारा तो हम लोगों ने है, लेकिन इल्जाम अपने ऊपर ले रहा है। समझ नहीं आ रहा ये करना क्या चाहता है।
वो क्या करने वाला है ये मत सोचो। अब जल्दी से जल्दी तुम्हें ही कुछ करना होगा, इससे पहले कि बहुत देर हो जाए।
सनसनीखेज खबर ये है कि गोडसे ने पुलिस व्यवस्था पर सवाल खड़े कर दिए हैं। कल तक गायब रहा ये मुजरिम आज एस एम एस करके प्रजा में सनसनी मचा रहा है।
सोचो ये न्यूज आखिर है किसके लिए। वन एंड हाफ इयर्स पहले हमारे डिपार्टमेंट ने नेचुरल डेथ कहकर क्लीन चिट देकर क्लोज किया था एक्स सीएम डेथ केस। अभी कोई गोडसे नाम का आदमी कहता है मैंने मर्डर किया है और उस केस को वापस रीओपन करवाना चाहता है। आखिर वो ऐसा करवा क्यों रहा है और उसे बाहर आने में इतने दिन क्यों लग गए? Let's move to Hyderabad.
जो फाइल आपने मंगाई थी वो तैयार हो गई है सर, ये लीजिए।
आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
Welcome sir.
ओ, अरे अरे अरे, be careful.
Thank you.
Hello
Boss, मेरा नाम सुनते ही तेरे पैरों तले जमीन निकल गई। ये अच्छी बात नहीं है। तुझे मजा ऐसा एक झटका देता हूं। देख तेरे टेबल पर रखी हुई वो चौथी वाली फाइल।
ए, इस फाइल की डिटेल्स तुझे कैसे पता?
Stupid question. चौथी क्लास में पढ़ने वाला बच्चा भी ऐसा सवाल नहीं पूछेगा। Don't forget about my network.
M R O, collector, minister, governor, मैं, एन जी ओ, इतने लोगों का पास किया हुआ प्रोजेक्ट है ये। कोई दसवीं क्लास का प्रोग्रेस रिपोर्ट नहीं है। इसमें अपनी टांग अड़ाकर तू मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता।
कैसे बिगाड़ना है मुझे पता है। तेरे बेनामी प्रोजेक्ट के लिए बड़े लोगों ने किस तरह ठप्पा लगाया ये मैं अच्छी तरह से जानता हूं। धोखे से अपने बड़े पापा को मरवाया तूने, दस हजार एकड़ जमीन पाने के लिए एक सौ पच्चीस जातियों में से पांच हजार आदिवासियों को बेमौत मरवा डाला तूने। उन बेकसूरों पर तुझे दया नहीं आई जिन्हें तूने जिंदा मिट्टी में दफन कर दिया। तेरे किए हुए इस हत्याकांड और काले कारनामों का कच्चा चिट्ठा मेरे पास सबूतों की शक्ल में मौजूद है। कुछ ही घंटों में मैं इसे प्रेस के हवाले कर दूंगा। उन्हें पता चलते ही तेरी पदवी चली जाएगी। प्रजा तुझे पत्थर से मारेगी। यहां मैं बटन ऑन करूंगा और वहां काउंटडाउन शुरू होगा।
शुरुआत कैसे करोगे? स्विच तो मेरे पास है। मुझसे जीत गए ये समझकर शॉपिंग मॉल में शाहजहां जैसा फील कर रहे हो ना बॉस? शौक लग रहा है क्या? मैं तुमसे हमेशा तीन किलोमीटर की दूरी पर रहता हूं। तुम्हारी परछाई भी मेरी गुलाम है। तुम जो सोच रहे हो वो होगा नहीं, और जो होगा वो तुम कभी सोच भी नहीं सकते।
Initiating satellite scan. Satellite coming down. Three, two, one.
यह हमेशा मेरी नजरों के सामने रहेगा। उसकी छोटी सोच जहां खत्म होती है वहां मेरी शुरू होती है।
एक्स सी एम का मर्डर करने वाला गोडसे रिंग रोड पर है। ये बात मीडिया को बताओ मामा।
ठीक है भांजे, लेकिन तुम संभल के रहना।
अरे ओ सी एम, इंसानों को मारना तेरे लिए स्कॉच पीने जितना आसान है, लेकिन एक इंसान को जिंदा रखना तेरे लिए कितना मुश्किल है यह मैं तुझे अभी बताता हूं। जो खेल तेरे साथ खेलने वाला उस खेल का नाम तुझे पता है? मौत का खेल। अब मैं भागने वाला हूं, दम है तो पकड़ के बता मुझे।
Officer, alert all the forces, चाहे जो हो जाए ग्रीन प्रोजेक्ट डिटेल्स बाहर नहीं आनी चाहिए। उसे किसी भी हाल में पकड़ो। Come on, move.
Hey, stop him! Come on, move!
Voluntary retirement से इसका चैप्टर क्लोज करने के लिए सोचा तो वही प्लान मुझे भारी पड़ रहा है। रूट बदलकर मेरी किस्मत बदल रहा है। ए, वो मरने के लिए चाहे जितनी भी कोशिश क्यों ना करे, उसे किसी भी हाल में मेरे पास जिंदा लाना है।
उसके ऑपोजिट वे में जाकर उसे पकड़ो।
अरे क्या है, ये बाइक रोड पर नहीं चल रही, लग रहा है मेरे सिर पर चल रही है।
शेडो फोर्स, उसे पकड़ो।
ए, ऑफिसर, वो नहीं रुका तो मेरे दिल की धड़कनें रुक जाएंगी। तुमसे टोल नाका कितनी दूरी पर है?
Two kilometre sir.
Close it, close it, immediately close it.
जब तू जलाल तू आई बला को टाल तू, हे भगवान।
सर उसे लॉक कर दिया गया है। संभालिए सर, आपका बीपी बहुत बढ़ता जा रहा है।
मेरी भक्ति भी बहुत बढ़ रही है। हर कोई भगवान से अपनी उम्र बढ़ाने के लिए मांगता है और मैं दुश्मन की उम्र बढ़ाने के लिए दुआ मांग रहा हूं। ठीक करो इसे।
एक मिनट सर, सर सर हो गया sir.
Stop him! Stop! Stop! Stop!
Yes sir, we got him.
उसे मेरे फार्म हाउस में लेकर आओ।
Madam, ex C M को मारने वाला गोडसे टीवी पर लाइव आ रहा है madam.
Yes, is it?
Yes.
What nonsense! ये गोडसे कैसे? ये तो हमारा सी बी आई ऑफिसर बोस है। बोस ही गोडसे है?
एक्स सी एम को मारने वाले गोडसे के पीछे कुछ लोग पड़े हुए हैं। इन लोगों का और गोडसे का आखिर क्या संबंध है?
सुनो, तुम उसे रोक नहीं पाओगे। किसी भी तरह से आती हुई ट्रेन को रोको।
बोस मरने के लिए ट्रेन के सामने दौड़ रहे हैं और उनके पीछे दौड़ने वाले किसी एक को पहचानते हो?
टीम को लीड करने वाला और कोई नहीं, प्रेजेंट सी एम भारद्वाज का chief security officer है।
What? C M का सिक्योरिटी चीफ? यस यस, ये बोस का जरूर कोई प्लान होगा। वो हमें कुछ बताने की कोशिश कर रहे हैं। क्या है? What is that? इस डेथ का इस केस से क्या संबंध होगा? क्या होगा? क्या होगा? क्या होगा? Where is the server room? two thousand five Subhash Chandra Bose I P S database open करो। इसमें बोस is dead ये एंटर करो।
Madam, he is voluntarily retired. उसके जिंदा रहते ही हम स्टेटस पे डेथ कैसे लिख दें madam?
Do what I say. हमारे राज्य के एक्स सी एम की death is a provoked murder through hacking.
Sir, I'm Avantika, I'm N T V reporter. आपके लिए फोन है sir.
Hello,
Mister Bose, this is Indrani, C B I deputy chief from Delhi. आपका डेटाबेस ओपन किया है and we are back in duty now. इस डेथ केस की गुत्थी हमने भी सुलझा ली है। अब अपने डिपार्टमेंट का पावर क्या है उन लोगों को दिखाइए।
Thank you. मैं मारने वाला ही हूं, मरने वाला नहीं हूं बेवकूफों।
अरे तेरी मां ने तुझे क्या खिलाकर बड़ा किया है?
Sir, ex C M को आपने मारा है ये बात दिल्ली की स्पेशल टीम को पता लग गई है सर। हैकिंग की हुई सारी डिटेल्स अब उन्हीं की कस्टडी में है। सर मेरी बात मानिए और आप जल्दी से अंडरग्राउंड हो जाइए।
मिस्टर प्रसाद,
हाँ?
एक्स सी एम के मर्डर केस में भारद्वाज के आप गुलाम बन चुके थे। साथ ही ऑफिसर बोस को कोमा में भेजकर उसे वॉलंटरी रिटायरमेंट दिलाकर उसकी आइडेंटिटी बदलने की नाजायज कोशिश की है आपने। We have all the evidence. Take him into custody.
इतनी मेहनत से बनाए हुए मेरे साम्राज्य को तूने एक पल में तितर बितर कर दिया। मैं नहीं छोड़ूंगा तुझे, मैं तुझे। हम्म <laughs> इस अंधे कानून से बचने के लिए आई सी यू से सेफ जगह भला और कौन सी हो सकती है। <laughs> ए, ए, तू यहां कैसे आया?
ए, तूने तो मुझे ऊपर पहुंचाने की पूरी तैयारी कर ली थी और अब यहां आकर सो रहा है तू। मुझे लगता है तू अब तक समझ गया होगा कि मौत पर भी मेरा ही कंट्रोल है। Don't forget I am from C B I. ए, शिकारी को शिकार बनाने के लिए मुझे आधा सेकंड लगता है और उसका हाल तेरे जैसा होता है।
बॉस, मैं ही जीतूंगा।
ए, मुझे बदलने की कोशिश की, नहीं बदल पाया। किडनैप करने का सोचा, नहीं कर पाया। मुझे यहां आने से रोकने की कोशिश की, नहीं रोक पाया। बुराई की जीत होती है ऐसा किसी भी इतिहास में नहीं है बेवकूफ, और तू ऐसा कर भी नहीं पाएगा चाहे जितनी कोशिश कर ले।
ए, कुछ भी बोल ले तू, लेकिन मैं इस राज्य का लीडर हूं।
Leaders and legends are not born out of manipulations, they are born out of emotions. नेता हिसाब किताब से पैदा नहीं होता you fool, प्रजा के दिल से पैदा होता है। जब कोई बच्चा पैदा होता है तो उसे किसी महान नेता का नाम देने का सोचते हैं। ये सोच माँ बाप के दिल से आती है, तभी वो नेता महान बनता है। लेकिन तू नेता के नाम पर कलंक है। अच्छाई को बुराई में बदलने वाला भ्रष्ट नेता, इंसानों का कत्ल करने वाला कातिल, उन्हें कीड़े मकोड़े समझने वाला हैवान। तेरी बाकी जिंदगी जेल में कटेगी, वहीं की रूखी सूखी खाएगा, जमीन पर सोएगा तू। Be prepared to face it. Arrest him.
Take him.
Boss, अगर मेरी हस्ती नहीं रही तो मैं तेरा भी नामो निशान मिटा दूंगा।
जब कोई तप करता है तो भगवान प्रकट होते हैं, लेकिन कोई गलत करेगा तो यह बॉस प्रकट होगा। किसी ने अगर इस लाइन की लाइन को क्रॉस किया तो उसकी जिंदगी यहीं खत्म हो जाएगी।
Satyanarayan, action कितने बजे शुरू हुआ था?
तीन बज के एक मिनट पे सर।
कितने बजे क्लोज हुआ?
तीन बज के नौ मिनट पे सर।
इस आठ मिनट में कितनी गोलियां चल गईं?
चार गोलियां सर।
कितनी लाशें गिर गईं?
दो लाशें सर।
इस आठ मिनट में बोस वाज इन एक्शन ऐसा लॉग बुक में इसी वक्त एंटर करो। This case is closed. Dispose the bad leader and select a good leader.